आ चुके हैं, क्या बात है। Good evening, good evening guys, good evening, good evening, good evening. दोस्तों सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, जब भी हम किसी के सामने बात रखते हैं तो हमें कहा जाता है कि tell me something about yourself, अपने बारे में कुछ बताओ। अब हमें अपने बारे में तो पता है कि कैसे बताना है, लेकिन इंग्लिश नहीं आती है और ये सबसे बड़ी दिक्कत हो जाती है। इंग्लिश में अपने बारे में कैसे बात रखें। अगर हमें सिर्फ चार लाइन बोलनी हो, हमें अगर सिर्फ चार लाइन बोलनी हो इंग्लिश में कि अपना परिचय दें तो कैसे दें, तो कम से कम हमें इतना तो आना चाहिए ना। क्योंकि दिक्कत कहाँ है दोस्तों, ये जो टॉपिक है ना सबसे ज़्यादा यूजफुल है, आपको मरते दम तक ये टॉपिक काम में आएगा। क्योंकि आप किसी पार्टी में जाते हैं, आपको अपना परिचय देना पड़ता है, you have to introduce yourself. आप किसी मीटिंग में जाते हैं, आप मीटिंग स्टार्ट नहीं कर सकते, सबसे पहले आपको बताना पड़ेगा कि आप कौन हैं, व्हाट डू यू डू। अगर आप किसी जॉब इंटरव्यू के लिए जाते हैं, कोई नौकरी करते हैं, पहली बार जाते हैं, आपको पता होना चाहिए कि अपना परिचय कैसे दे। आप किसी फैमिली गैदरिंग में जाते हैं, कोई परिवार इकट्ठा हो रहा है, किसी का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं, उस सिचुएशन में भी आपको अपना परिचय देते आना चाहिए। दोस्तों हिंदी का जमाना गया, आप कहीं पर भी जाओगे ना, छोटे-छोटे चुन्नू मुन्नू होते हैं ना, वो भी इंग्लिश बोलते हैं। आप जब छोटे-छोटे चुन्नू मुन्नू इंग्लिश बोलेंगे और बताएंगे hi guys, my name is this and I am from this and I study in this school, आप वहां पर हिंदी बोलेंगे, अच्छा नहीं लगेगा, अच्छा इंप्रेशन नहीं जाएगा। अगर आप अपना इंट्रोडक्शन इंग्लिश में देंगे तो काम हो जाएगा। पीपल विल थिंक कि हाँ बंदे में दम है बॉस, क्योंकि इंग्लिश बोलने से दम आ जाता है। इसलिए आज की क्लास छोड़ना नहीं है। आपसे सिर्फ वन आवर मांग रहा हूं, एक घंटा आप मुझे आखिरी तक टाइम दीजिए। इस वन आवर के टाइमिंग में मैं आपको दुनिया का बेस्ट इंट्रोडक्शन सिखाऊंगा। आपके बारे में मुझे नहीं पता है, लेकिन मुझे ये पता है कि आपको अपना परिचय कैसे देना है। कई बार लोग बोलते हैं कि यार मैं ना, मैं तो भाई I am 24 years old. अरे भैया आपको किसने बोला कि अपनी एज बतानी है? आज मैं आपको बताऊंगा कि अपने परिचय में क्या-क्या नहीं बताना है। कुछ लोग बोलते हैं my father's name is Santosh. अरे भाई तुम्हारे पापा के नाम से सामने वाले को क्या मतलब? तुम्हें किसने बताया कि तुम्हें अपने परिचय में अपने पप्पा का नाम बताना है? Don't tell your father's name. अच्छा तो सर आप बता दीजिए ना कि अपना परिचय कैसे दे। भैया इसीलिए यहां पर आया हूं, आज मैं आपको बताऊंगा कि अपना परिचय इंग्लिश में कैसे दे, एक परफेक्ट परिचय, एक परफेक्ट इंट्रोडक्शन कैसे बनाएं, ताकि अगर ये इंट्रोडक्शन जॉब में दें तो कैसा देना चाहिए, परिवार फैमिली गैदरिंग में दे तो कैसा देना चाहिए, कॉलेज या स्कूल में पहली बार गए हो और मास्टर जी ने पूछ लिया है कि अपना परिचय दो, कैसे दोगे भाई? आवाज चेक करिए, सही आ रही है आवाज?
दोस्तों अपना परिचय, how to introduce yourself, self introduction, खुद के बारे में जानकारी तो होनी चाहिए। 2024 में चल रहे हैं और अगर हमें खुद के बारे में 7-8 लाइन नहीं आती है, खुद के बारे में यही नहीं पता है कि मैं जो पढ़ता हूं उसे कैसे बताऊं, मैं जहां रहता हूं उसे कैसे बताऊं, मैं क्या करता हूं उसे कैसे बताऊं, मेरा एजुकेशन क्या है उसे कैसे बताऊं, तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी भाई। इंट्रोडक्शन तो आना चाहिए, इंसल्ट हो जाएगी दोस्त। आखिरी तक टिक जाना, जल्दीबाजी की बीच में छोड़ के गए तो मजा नहीं आएगा। आज के इंट्रोडक्शन में मैं आपको सिखाऊंगा कि अपना परिचय इंग्लिश में कैसे दे। पॉइंट नंबर 2, क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना है। किसी से भी बात करें, चाहे अपने बाबू सोना से बात करो, तो बाबू सोना सामने खड़ा है, आपको क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, ये दोनों बताऊंगा। तो आज की क्लास में सभी का स्वागत है। Hi guys, my name is Kamlesh Yadav and I am your English trainer for next 75 days. कुछ बच्चे बोलेंगे सर 75 दिन का ये जो कोर्स है ना इंग्लिश का, आपने लाकर बहुत अच्छा काम किया। मुझे पता है दोस्तों, आपको बता दूं कि ये 75 डेज का जो कोर्स है कंप्लीटली फ्री है। आज मैं आपको पढ़ाऊंगा ये टॉपिक, इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि किन-किन पॉइंट्स को आपको अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन में इंक्लूड करना है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक इंट्रोडक्शन दे सकते हैं, कौन-कौन से पॉइंट्स बोलने हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि एक, एक मैंने प्रॉपर ब्लैंक वाली शीट आपके साथ शेयर करूंगा, जिसमें आपको प्रैक्टिकली इस Live Class में कैसे आपको इन खाली स्थान को, ब्लैंक प्लेसेस को भरना है, यानी कि कंप्लीट स्टडी मिलती है Mass Study पर। गाइस मेरा यह ड्रीम है कि अगले 75 डेज में आपको इंग्लिश बोलता हुआ देखूं। मेरा ये ड्रीम है कि when you complete your 75, when you complete your 75 hard English challenge, then you will call me. Hi sir, my name is Radhika and I am so thankful sir because this course helped me a lot. Completely free है, पूरे 75 दिन तक फ्री में पढ़ाऊंगा, ये सारे नोट्स मैं फ्री में दूंगा। कल मैंने डे 1 की क्लास की थी, अगर आपने कल डे 1 की क्लास नहीं की है बेटा प्लीज इस क्लास के बाद डे 1 की क्लास देखना। सर कहाँ मिलेगी? डे 1 की क्लास आपको मिलेगी प्लेलिस्ट में, यूट्यूब पर जाना और प्लेलिस्ट में मैंने बना दिया है 75 हार्ड स्पोकन इंग्लिश क्लासेस, वहां पर जाना और प्लेलिस्ट में डे 1 डे 2 मैं जितनी भी क्लासेस लूंगा आप वहां पर जाकर सारी क्लासेस को डे वाइज देख सकते हैं। ये वाला कोर्स मैंने ऐप पर भी डाल दिया है, यूट्यूब पर कंप्लीटली फ्री है। तो आज की क्लास में मैं फ्री में पढ़ाऊंगा यूट्यूब पर, सारे नोट्स मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, वहां से डाउनलोड कर लेना, और एक प्रैक्टिस शीट दूंगा दोस्त, और एक होमवर्क दूंगा, वो होमवर्क भी करना है। कहाँ मिलेगा भाई ये सब, कहाँ मिलेगा? आदमी पढ़ा रहा है फ्री में, आदमी प्रैक्टिस करवा रहा है, आदमी जो है अपने को प्रैक्टिस शीट के साथ साथ होमवर्क दे रहा है। I have a complete study plan. अगले 75 डेज अगर आपने अपना 1 आवर इन्वेस्ट कर दिया ना, मैं रिटर्न गारंटी देता हूँ कि आप अपने आप को पहले से बेहतर पाओगे। बस कंडीशन ये है कि बीच में जाने का नहीं। और अगर आप सच में, अगर आपको सच में मेरी पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है बेटा, प्लीज़ एक लाइक कर दो। एक टीचर को प्लीज़ बोलना अच्छा नहीं लगता है, एक लाइक और पाँच लोगों को शेयर कर दो। I will be so thankful to you, क्योंकि मेरा उद्देश्य है सभी लोगों तक ये शानदार क्लासेस जानी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की शानदार क्लास। सबसे पहली बात, 75 डेज का आज है डे नंबर सेकंड, लिखा है संपूर्ण कोर्स फ्री है। आज का टॉपिक है how to introduce yourself, अपना परिचय कैसे दें। कहां कहां अपना परिचय देते हैं, शादी में, पार्टी में, बर्थडे पार्टी में, किसी बाबू सोना से मिलते समय। लेकिन हमें आज सीखना है कि जब हम किसी जॉब के लिए जाते हैं, आप सभी लोग जीवन में आज नहीं तो कल किसी प्रोफेशनल मीटिंग में तो जाओगे, तो प्रोफेशनल मीटिंग में जाओगे तो वहां अपना परिचय कैसे दोगे, कौन-कौन से पॉइंट बोलना है, कौन-कौन से नहीं बोलना है, वो आज मैं आपको सिखाऊंगा। आप पेन कॉपी लेके बैठ जाइए, या तो एक काम करो, सबसे पहले इस वन आवर क्लास को समझ लो, उसके बाद आप पेन कॉपी लेके एक बार फिर देखना, इस क्लास को यूट्यूब पे अपलोड हो जाएगी, आप फिर देखना और सारे नोट्स बनाना। मुझे कई बच्चों के मैसेज आए, कम से कम 500 से 600 स्टूडेंट्स के मुझे मैसेज आए कि सर हमने पेन कॉपी ले ली है, हमने एक बढ़िया डायरी बनाई है और डायरी में आप जो भी पढ़ाते हैं सर हम उसको प्रॉपर नोट डाउन करते हैं। तो मैंने कहा भाई मैं तो बहुत स्पीड से पढ़ाता हूँ, how do you write down? वो मुझे बोलते हैं कि सर हम पहले आपकी Live Class देख लेते हैं, फिर उसके बाद दिन में हमें जब भी टाइम मिलता है या लेट नाइट तक हम उसको एक बार फिर से देखते हैं, यूट्यूब पर देखते हैं, तो फिर से देख के सारे नोट्स बना लेते हैं। मैंने कहा बहुत बढ़िया। बोले सर सीख तो जाएँगे ना? मैंने कहा मेरी गारंटी, इतनी मेहनत करोगे तो क्यों नहीं सीखोगे। फटाफट एक लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। नए हो, पहली बार आए हो, अपना साथ 75 डेज तक का है दोस्त, इसलिए अगले 75 दिन तक के अगर मुझसे जुड़ना हो please like, subscribe and share. Now यहां पर देखिए दोस्तों, जब भी, जब भी हम किसी कंपनी का इंटरव्यू देते हैं, जब भी हम इंग्लिश में बात करते हैं, तो सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है कि जैसे ही हम किसी तीन या चार लोगों के पैनल के सामने जाते हैं, जैसे यहां पर ये लड़की जो है वो ये तीन लोगों के सामने अपना परिचय देगी, इसको जॉब, इसकी जॉब लग गई है बैंक में, आप जॉब का इंटरव्यू कॉल आया है, तो ये इस तीन, इस, ये तीन लोग इसका इंटरव्यू लेंगे। अब ये लड़की जो है जैसे ही जाती है, हाँ, इसको पता है, इसको इसका नाम पता है, हो सकता है इनको इनके बारे में, अपने पेरेंट्स के बारे में, इनको अपनी फैमिली के बारे में सब पता है, लेकिन जब इसे कहा जाएगा कि, अ, अ, रागिनी प्लीज इंट्रोड्यूस Yourself, अब रागिनी स्टार्ट करती है, hello hello, uh, uh, my name is, my, my name is Ragini, I, I am, I am, और घबरा जाएगी because English में इसने इंट्रोडक्शन की प्रैक्टिस नहीं की। इसे ये तो पता है कि इसका नाम क्या है, कहाँ रहती, क्या करती, कितना एक्सपीरियंस है, अब आगे क्या करेगी, इसके ड्रीम्स क्या है, इसकी हॉबीज़ क्या है, इसकी स्ट्रेंथ क्या है, इसका गोल क्या है। She knows everything about her, but she knows in her mother tongue, she does not know in English. So that is why आज मैं आपको बताऊंगा, ऐसा परफेक्ट इंट्रोडक्शन सिखाऊंगा कि मजा आ जाएगा दोस्त, सब लोग बहुत एंजॉय करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, शुरू करें दोस्तों। चलिए तो देखिए सेल्फ इंट्रोडक्शन कैसे दे, या तो आप जॉब इंटरव्यू के लिए इंट्रोडक्शन देते हैं, या फिर जब आप किसी से मिलते हो ना, पहली बार किसी से मिलते हो तो कई बार क्या होता है कि आपको नॉर्मली पूछ लिया जाता है कि चलो अपने बारे में बताओ। ये लड़की और ये लड़का मिल रहे हैं, तो यहाँ पर लड़की लड़के ने पूछा कि चलो अपने बारे में बताओ। अब लड़की बोल रही क्या बताऊँ यार, कैसे बताऊं यार, क्योंकि इंग्लिश नहीं आती ना, तो ये प्रॉब्लम आपके सामने आ सकती है। देखो जब भी हम अपना परिचय देंगे तो आज हम जो इंट्रोडक्शन सीखेंगे वो दो तरीके से सीखेंगे। एक तो प्रोफेशनल इंट्रोडक्शन, यानी कि इंटरव्यू के टाइम पे कैसे परिचय दें, और एक हम पर्सनली जब किसी से मिलते हैं, किसी पार्टी में जाते हैं, यानी कि इनफॉर्मल वे में अपना परिचय कैसे दें। ये दो तरीके होंगे। अब देखिए पॉइंट्स ऑफ सेल्फ इंट्रोडक्शन। सबसे पहली बात हम आज देखेंगे कि हमें ग्रीटिंग कैसे करनी है। जब भी किसी से मिलोगे तो सबसे पहले आपको ग्रीटिंग करनी है, ठीक है। पॉइंट नंबर टू, फिर आपको थैंक यू बोलना है, क्योंकि सामने वाले ने आपको अपना परिचय देने के लिए आपको अवसर प्रदान किया। That person gave you chance how to introduce yourself, so that's why you have to say thank you. Third number पे अपना नाम बताना है। कुछ लोग सीधे आते हैं और सीधे बताते हैं hi my name is Rajkumar. अरे भैया पहले थोड़ा शांति रखो, पहले ग्रीटिंग करो, तुमसे सामने वाला बड़ा हो सकता है, सामने वाला छोटा हो सकता है, पहले थोड़ा संबंध बनाओ भाई, फिर अपना नाम बताओ। तो नाम थर्ड नंबर पर आता है। फिर हम ये बताएंगे हम कहाँ से हैं, हम एक्चुअल में कहाँ से हैं, क्योंकि दो प्लेसेस होते हैं। एक प्लेस होता है जहाँ पर हम रहते हैं और एक प्लेस होते हैं जहाँ से हम हैं। जैसे फिलहाल मैं, मैं बेसिकली मैं कहाँ से हूँ, मैं खरगोन से हूँ, लेकिन मैं इंदौर रहता हूँ, तो मैं क्या बोलूँगा कि basically I am from Khargone, but at present I am living in Indore. तो अभी डिटेल में समझाऊंगा, अभी आपको ये बता रहा हूँ कि कौन-कौन से पॉइंट्स आपको रखना है। चौथा पॉइंट आता है योर प्रोफेशन। अगर आप कोई ऑलरेडी कोई जॉब करते हैं, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, मैं टीचर हूं तो मैं टीचर बताऊंगा। इसके अलावा एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यानी कि आपकी पढ़ाई क्या-क्या है आप वो भी बता सकते हो। अगला पॉइंट हम आज डिस्कस करेंगे स्किल एंड एक्सपीरियंस। अगर आपको कोई एक्सपीरियंस है तो आप वो भी बता सकते हो, अपने एक्सपीरियंस को कैसे बताना है वो भी बताऊंगा। अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप कॉलेज में हैं तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ये पॉइंट आपको छोड़ देना है। यानी कि ये सारे पॉइंट्स मैंने एक सबके हिसाब से लिए, क्योंकि इंग्लिश सीखने के लिए कोई एक व्यक्ति इंपॉर्टेंट नहीं है। बच्चा भी मेरी क्लास देख रहा है, जवान भी मेरी क्लास देख रहा है और बूढ़े लोग भी देख रहे हैं, क्योंकि सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। मेरी माताएं बहनें भी बहुत सारी देख रही हैं, इसलिए मैं चाहता हूं, एक बच्चा बोल रहा है सर घासीराम भी तो देख रहा है, मैंने कहा हाँ भाई घासीराम भी देख रहा है, उसको भी इंग्लिश सीखनी है। तो स्किल एंड एक्सपीरियंस। दूसरा है family, how to talk about our family. कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि अपने परिवार के बारे में बताओ ना, थोड़ा सा बताओ ना यार अपने परिवार के बारे में, tell me something about your family. अब कभी परिवार के बारे में हमें पता तो है कि कितने लोग हैं, कौन क्या-क्या करता है, बट क्या हमें इंग्लिश में आता है? नहीं आता है तो मैं सिखा दूंगा आज।
हॉबीज, अपनी हॉबीज के बारे में बताना। उसके अलावा अपनी स्ट्रेंथ, ये क्या होता है ये मैं बताऊंगा। कई बार हमें पूछ लिया जाता है कि माय स्ट्रेंथ इज माय, आप किसी ने पूछा व्हाट इज योर स्ट्रेंथ, आपकी ताकत क्या है, तो घासीराम बोलता है कि सर मेरी ताकत यह है कि मैं पा-, मैं एक कुंटल वजन ना अपने माथे पे उठा लेता हूं। अरे घासीराम, वो ताकत की बात नहीं कर रहा है, वो तुम्हारी प्रोफेशनल स्ट्रेंथ की बात कर रहा है। यानी कि ऐसी कौन-कौन सी चीजें हैं जो तुम्हें आती, तुम्हारी पावर है, तुम्हारी ताकत है, जिसमें तुम मास्टर हो। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया? है ना। अब इधर देखिए, अब यहां पर गोल, गोल का मतलब क्या होता है? यहां पर गोल का मतलब क्या होता है? अपना लक्ष्य कि आप जीवन में क्या करना चाहते हो, है ना। इसके अलावा आपकी वीकनेस, तो आपको अपनी वीकनेस बतानी है। रुमाल लेके आओ, पसीना पोंछना है, ठीक है। अब देखिए यहां पर मुझे थोड़ा सा स्वेटिंग हो रही है। देखिए guys, it is so much cold outside, but चूंकि I keep speaking in front of you, so that's why there is a sweating on my forehead. चलिए, मजा तो आ रहा है आप लोगों को। Are you enjoying guys? Are you enjoying? चलिए, अब ये पॉइंट्स हमने देख लिए। अब हम सबसे पहली बात इसको पढ़ाऊं उसके पहले मैं यहाँ पर बात करूंगा कि हम अपना परिचय कैसे देंगे। तो अपने परिचय को बोलते हैं सेल्फ इंट्रोडक्शन। क्या बोलते हैं? सेल्फ इंट्रोडक्शन, ठीक है। सेल्फ इंट्रोडक्शन में we talk, we will talk about two types of introduction. थोड़ा टाइम लेता हूं क्योंकि मैं बहुत जीरो से पढ़ाता हूं। कई लोगों को आप में से लग सकता है कि सर थोड़ा सा जल्दी करिए, हमें फटाफट बता दीजिए हमें क्या बोलना है, हमें क्या नहीं बोलना है। I am not such a person who runs very fast. I believe that slow and steady wins the race. So that is why मैं आराम से पढ़ाऊंगा भैया, तुम्हें लगे ना तो स्पीड बढ़ा के बाद में देख लेना, ठीक है। अब देखिए, दो प्रकार का इंट्रोडक्शन होता है। एक होता है आपका फॉर्मल इंट्रोडक्शन और एक होता है आपका इनफॉर्मल इंट्रोडक्शन। पहले चीजों को समझो। मैंने आपको कल क्या बताया था कि भाई इंग्लिश को ऐसे पढ़ाऊंगा 75 दिन में कि आप लोगों को पढ़ा देंगे, मतलब पढ़ो तो ऐसा पढ़ो कि लोगों को पढ़ा दो। अब फॉर्मल और इनफॉर्मल दो प्रकार के हमारे परिचय होते हैं। फॉर्मल इंट्रोडक्शन कौन सा होता है? जैसे कि जॉब इंटरव्यू के लिए देने वाला इंट्रोडक्शन, कि जब हम जॉब इंटरव्यू के लिए जाते हैं तब हमें अपना परिचय देना पड़ता है। एक होता है हमारा मीटिंग्स में, जब आप किसी पोस्ट पर होते हैं तो प्रोफेशनल मीटिंग्स के लिए आपको अपना परिचय देने को कहा जाता है। और एक होता है आपके कॉलेज में या फिर स्कूल में आपको अपना परिचय देने के लिए कहा जाता है। तो ये सारे के सारे इंट्रोडक्शन प्रोफेशनल इंट्रोडक्शन के अंतर्गत आते हैं। अब यहां पर बात करें दोस्तों, यहां पर बात करें तो इनफॉर्मल इंट्रोडक्शंस क्या-क्या होते हैं।
इनफॉर्मल इंट्रोडक्शंस क्या-क्या होते हैं? तो इनफॉर्मल इंट्रोडक्शन में सबसे पहला आता है हमारी फैमिली गैदरिंग, यानी कि घर में कोई, परिवार में कोई प्रोग्राम होता है तो वहाँ पर हमें क्या कहा जाता है, वहाँ पर हमें कहा जाता है अपना परिचय देने के लिए, ठीक है। दूसरा आपका होता है कहाँ पर, फ्रेंड्स के साथ। जब आप दोस्तों के बीच में होते हो तब भी आपको अपना परिचय देने के लिए कहा जाता है। और तीसरा जो होता है, कुछ पार्टीज होती है, यानी कि जो भी पार्टीज होती है, हम सब सामाजिक इंसान हैं, सामाजिक प्राणी हैं, तो वहाँ पर भी हमें अपना परिचय देने के लिए कहा जाता है। अब देखिए, सबसे पहले हम सीखेंगे कि हम अगर जॉब के लिए जाते हैं या कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग देते हैं या किसी मीटिंग में जाते हैं अपनी कंपनी की ओर से, या फिर स्कूल या कॉलेज में जाते हैं, तो वहाँ पर अगर कोई हमसे पूछ लेता है कि अपना परिचय दो, तो वो हम परिचय कैसे देंगे। चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक मैंने स्कूल स्टूडेंट का परिचय यहाँ पर लिखा है कि अगर आप स्कूल में हैं, अगर आप कॉलेज में हैं, यहाँ पर स्कूल या कॉलेज दोनों चलेगा, अगर आप स्कूल में हैं, कॉलेज में हैं, तो आप अपना परिचय कैसे देंगे। तो यहाँ पर पूरा परिचय लिखा हुआ है, तो मैं आपको वन बाय वन समझाऊँगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। ये पूरा पीपीटी जो है ना, ये पूरा पीपीटी जो है ना, that I will send you on your mobile. क्या सर ये क्यों? क्योंकि देखो आप लोग ना समझो पहले, उसके बाद आपको कॉपी करना है। मैं फिर बोल रहा हूं, पहले ट्राई टू अंडरस्टैंड, समझ लो, एक बार समझ लिया काम हो जाएगा। जब भी हम अपना परिचय देते हैं तो हमारा सबसे पहला पॉइंट आता है ग्रीटिंग। जब भी आप पॉइंट दोगे तो आप ग्रीटिंग। तो मैं यहां से बेटा अब क्या करूंगा, आपको अपना अपना परिचय बनाना है, सभी लोगों को अपना अपना परिचय बताना है, क्योंकि आज का जो होमवर्क होने वाला है ना, आज का होमवर्क क्या होगा, आज का होमवर्क होगा अपना परिचय दें, यानी कि सभी लोगों को कमेंट में जाने से पहले क्लास अपने इस, अ, कमेंट में लिखना है आपका नाम, आपको अपना इंट्रोडक्शन लिखना है। चलिए, तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है how to introduce yourself, how to introduce yourself, ठीक है, ये हो गया। अब सबसे पहला हमारा पॉइंट आता है, सबसे पहला पॉइंट क्या आता है, यहां पर देखना बेटा, सबसे पहला पॉइंट आता है thank you note. पहले आप बोलेंगे ग्रीटिंग्स, पहले क्या बोलेंगे, अब यहां से हमें लेके चलना है, देखो यहां से, ये देखो पहले क्या बोलेंगे, ग्रीटिंग्स हम देंगे, यानी कि जब भी कहीं आपको पहली बार इंट्रोडक्शन देने के लिए कहा जाए तो सामने जो भी खड़ा होगा आप उसको पहले नमस्ते बोलेंगे, प्रणाम बोलेंगे, इंग्लिश में देना है तो आप बोलेंगे हेलो सर। तो सबसे पहले आप ग्रीटिंग्स देंगे। तो यहां पर सुनना, आपको क्या बोलना है, आपको अगर सामने सर है तो आप बोलेंगे हेलो सर, अगर सामने मैम है तो आप बोलेंगे हेलो मैम। क्या बोलेंगे, हेलो मैम, ठीक है, आपको ये बोलना है। अब दूसरा पॉइंट क्या है, thank you. अब हम thank you note देंगे, तो यहाँ पर हम दूसरा हैशटैग लगाएँगे thank you. ये बोलना बहुत जरूरी है। तो thank you कैसे बोलते हैं वो भी सुनना, thank you, तो ये हमने हैशटैग लगाया। अब thank you कैसे बोलेंगे भाई, मान लो आपके टीचर ने आपको पहली दिन आप क्लास में गए, आपको पूछा कि चलो अपने बारे में बताओ, तो you have to say thank you. अब thank you बोलने का तरीका देखना कैसे बोलेंगे। सबसे पहले आप बोलेंगे thank you sir या मैम। क्या बोलेंगे, thank you sir या मैम फॉर गिविंग मी, मेरे साथ बोलेंगे giving me this chance, giving me this chance to introduce myself, to introduce myself. समझ में आया कि नहीं आया? इसका मतलब ये हुआ कि सर या मैडम जो भी हो, जो सामने उसका नाम लेना है, thank you sir कि धन्यवाद मैडम, है ना, फॉर गिविंग मी, फॉर मतलब के लिए, मुझे मौका देने के लिए, this chance मतलब मुझे ये मौका देने के लिए, टू इंट्रोड्यूस माई सेल्फ, कि आपने सिंपल भाषा में कहा कि thank you ma'am, आपने मुझे मौका दिया, इसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। आप जैसे आप ये लाइन चिपकाओगे ना सामने वाले को, सामने वाला इंप्रेस हो जाएगा। अगर आप किसी जॉब के लिए गए हो ना तो भी काम की बात है। तो मैं जो ये लिखवा रहा हूँ, ये स्कूल में हो उसके लिए भी है, अगर आप कॉलेज में हो उसके लिए भी है, और अगर आप जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हो उसके लिए भी है। ये फॉर्मल इंट्रोडक्शन मैं आपको सिखा रहा हूँ कि सबसे पहले आपने बोला hello ma'am, hello sir, interview देने गए। जब भी इंटरव्यू देने जाओ तो आप अपने, अपने चेहरे पर थोड़ी सी स्माइल रखो, अपने आई कांटेक्ट प्रॉपर रखो और अपनी बॉडी लैंग्वेज प्रॉपर रखो। ऐसा नहीं ऐसे बैठे हैं, ऐसा नहीं घासिया की तरह नहीं बैठना है, ऐसे बैठना है। हेलो सर, अगर दो लोग बैठे हैं साथ में तो कैसे बोलेंगे, सर को सर बोलेंगे, मैम को मैम बोलेंगे। Hello sir, hello ma'am, thank you so much sir and ma'am for giving me this opportunity to introduce myself. अपने हाथों को भी खोल कर रखना है। देखो भाई, एक्टिंग करके दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरा उद्देश्य है आपको परफेक्ट बनाना। मुझसे कोई पूछे कि what is your dream, मेरा ड्रीम अभी यही है कि इस नए साल में अगर आप मेरा 75 डेज का कोर्स अटेंड करते हो तो आपको परफेक्ट बनाऊंगा, आपको मैं ऐसा बनाऊंगा कि आप बोलेंगे मज़ा आ गया सर, जहां भी जाओ छा जाओ, झांकी हो जाए दोस्तों। इसीलिए आपको क्या बोलना है, hello sir, hello ma'am, thank you so much for giving me this opportunity to introduce myself. अपनी बॉडी लैंग्वेज, अपना आई कांटेक्ट और अपने चेहरे पे थोड़ी सी स्माइल रखोगे, मज़ा आ जाएगा, लोग आपके दीवाने हो जाएंगे और पूरा परिचय सुनने से पहले ही आपको सिलेक्ट कर लेंगे। पर लाइक नहीं किया अभी तक, फटाफट लाइक कर दो। लाइक करो, बहुत ज़रूरी है, और कम से कम 5 दोस्तों की मदद करो, उनको भी शेयर करो। आपके बहुत सारे दोस्त होंगे जो घासिया जैसे होंगे, फालतू रील्स देख रहे होंगे, उनको बोलो कि भाई काम की बात चलिए। ये 2 पॉइंट समझ में आ गए, आगे बढ़ जाते हैं। अब तीसरा पॉइंट क्या है बेटा? तीसरा पॉइंट है अपना नाम बताना। तो अब आप तीसरे पॉइंट में अपना नाम बताओगे। क्या बताओगे? अपना नाम। अब मैं आपको बताता हूं कि अपना नाम कैसे बताएं।
है ना। अब आपको बताता हूं कि अपना नाम कैसे बताएंगे। दो पॉइंट हटा रहा हूं मैं, एक काम करता हूं नया पेज ले लेता हूं, ठीक है, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो सबसे पहली बात, अपना नाम कैसे बताएं, है ना। तो हम सबसे पहले टॉपिक का नाम लिख देते हैं, नहीं तो किसी को समझ में नहीं आएगा कि चल क्या रहा है। How to introduce yourself, आप थर्ड हैशटैग लगाएंगे इंट्रोड्यूस Yourself. थोड़ा सा ठीक ठाक लिखता हूं वरना बोलेंगे कि ये क्या है भाई। How to introduce yourself. अब बात आती है, तीसरा हैशटैग लगाया हमने कौन सा, अपना नेम वाला। अब ये पॉइंट बहुत ध्यान से सुनना, ये बहुत ध्यान सुनना कि अपना नाम आपको बताना कैसे। कई लोगों को अपना नाम ही नहीं बताते आता है, उधर से घासीराम हासरा बोल रहा है सर अच्छा मुझे मेरा नाम नहीं बताते आता है। अरे भाई नहीं बताते आता है, सुन ले मेरी बात। कैसे सर? मैं बताता हूं कि आपको अपने नाम बताते समय कौन सी लाइन बोलनी है दोस्त, कौन सी लाइन बोलनी है। देखिए सबसे पहली लाइन, कई बार हम गलती ये करते हैं कि हम बोलते हैं my self, अब नाम मान लो रोहित है तो my self Rohit Kumar. अब कई बार हम हो, ज्यादा होश में नहीं रहते हैं। अगर आप प्रोफेशनली अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हैं तो आपने गलती कर दी है। कभी भी ये नहीं बोलना अपना नाम बताते समय myself Rohit Kumar. Myself Rohit Kumar is a wrong way, because myself एक रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है। आई का रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है my self, और ये कब यूज किया जाता है? ये वर्ड तब यूज किया जाता है जब हम ये बताएं कि हमारे खुद के द्वारा कोई काम किया गया। अरे आज तो मेरे पापा घर पर नहीं थे तो मैंने खुद ने ऑफिस का काम संभाला। My father was not at home so I myself handle the office. तो my self कब लगाते हैं? जब आई का रिफ्लेक्सिव फॉर्म होता है तब भाई, इसलिए ये तरीका गलत है। दूसरा तरीका क्या होता है सर, वो भी बता दीजिए। मैं बताता हूं कि और क्या गलती करते हैं आप लोग। ये गलती करते हैं कि शाहरुख खान बनते हैं आप। I am, I am Rohit Kumar, I am Rohit Kumar. क्या सर ये तरीका भी गलत है? हाँ बेटा ये तरीका भी गलत है। आपको ये बोलना ही नहीं है कि I am Rohit Kumar. तो सर हमें क्या बोलना है? मजा आ रहा है ना, कुछ नया सीखने को मिल रहा है ना। मैंने कहा ना 75 डेज में आपको बहुत बढ़िया सिखाऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, टेंशन लेने का नहीं, ठीक है। अब I am Rohit Kumar कैसे गलत हो गया सर? हम नाम तो ऐसे बता सकते हैं, है ना। देखो क्या होता है दोस्तों कि हम आगे से अपना नाम तब बताते हैं जब हम आगे से अपना परिचय देते हैं। समझ में आया? आप क्या कर रहे हो, जैसे आप किसी होटल में गए और वहां पर आप क्या करते हैं कि आप एक वेटर आता है, आप बैठे हो खाने की टेबल पर, एक वेटर आया तो वो क्या करेगा, hello ma'am, hello sir, I am Rohit Kumar, I am manager of this hotel, please give your order. समझ में आया? क्योंकि आप कोई ऑर्डर थोड़ी ले रहे हैं, आप वेटर थोड़ी है, आप तो अपना परिचय देने आए हैं। तो पहली बार आपको अपना परिचय देने के लिए कहा गया है। इस सिचुएशन में आप क्या करोगे? What will you do? You will not use this line when you are told to give your introduction. Sir कुछ और बताइए सर। देखिए बेटा, समझना बात को। पॉइंट नंबर थ्री की बात करेंगे तो आप कई बार गलती से ये बोलते हैं, this is Rohit Kumar, this is Rohit Kumar. Sir ये बोलना सही है कि गलत है? ये बोलना गलत भी है और ये बोलना सही भी है। सर ये क्या बात हुई सर, आप तो दोनों तरफ हो गए सर, सही भी है गलत भी है, क्या है? सुन ले भाई सुन ले, उधर घासीराम खड़ा हो जाता है इतनी देर में, नहीं सर ऐसा थोड़ी होता है, या तो सही बताओ या गलत बताओ, दोनों है। कभी-कभी हमें समझना पड़ता है सिचुएशन क्या है। समझ में आया? देखो आप लाइक कर दीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने भाई बहनों को जोड़िए। अपने सभी दोस्तों, अपने पप्पा को भी बोलो कि पप्पा इंग्लिश सीख लो, कमलेश सर पढ़ा रहे हैं Mass Study पर, पिचहत्तर दिन में परफेक्ट बनाएँगे, उन्होंने वादा किया है, ठीक है। देखिए दिस इज रोहित कुमार। देखो ये दिस इज रोहित कुमार गलत क्यों है पहले वो समझते हैं बेटा। देखो दिस इज रोहित कुमार इसलिए नहीं गलत है क्योंकि हम खुद को बताएँगे कि हेलो दोस्तों मैं यह, यह रोहित कुमार, ये क्या बात हुई, यह रोहित कुमार है, ऐसा बोलोगे क्या किसी को? ये, ये आप खुद का परिचय देते समय आप खुद ये लाइन नहीं बोल सकते हैं। आप खुद का परिचय देते समय खुद ये लाइन नहीं बोल सकते हैं। आप ये लाइन सब कब सही होती है? जब कोई दूसरा व्यक्ति परिचय देता है आपका। जैसे मान लो कि यहां पर दो लोग खड़े हैं, ये देखो ये लोग कितने, मेरी पेंटिंग बड़ी खतरनाक है, हंसना मत, है ना। ये देखो ये दो लोग खड़े हैं, अब यहां पर ये तीन लोग खड़े हैं। अब ये जो है ना, ये व्यक्ति अपने दोस्तों को इसका परिचय दिलवाता है। तो ये क्या बोलेगा, ये बोलेगा कि देखो ये ना, ये मेरा दोस्त है। तो आप इनको बोल रहा है कि hello guys, this is Rohit Kumar, meet my new friend. समझ में आया? यानी कि मैं अगर रोहित का परिचय दिलवाऊंगा तो मैं बोल सकता हूं, हेलो गाइस, हेलो स्टूडेंट्स, ये मेरे दोस्त हैं Rohit Kumar, this is my friend Rohit Kumar, this is Rohit Kumar. समझ में आया? मतलब कोई दूसरा व्यक्ति आपके लिए बोलता है तो रोहित कुमार बोल सकता है। क्लियर है? समझ में आया? समझ में आ गया? तो इसलिए आपको अपने परिचय के समय ये लाइन नहीं बोलनी है, कोई दूसरा बोलेगा। अब अगला पॉइंट आता है लास्ट वाला। तो सर आप ये बता दो कि सही क्या है, आप ही बता दो सर व्हाट इज राइट, हम तो पक चुके हैं सर, आप तो बहुत लंबी खींच रहे हो बात को। आप सही सुनाता हूं मैं कि सही क्या है। देखो जब भी आपको बोलना हो तो आपको बोलना है my name is Rohit Kumar. Simple sober बोलोगे तो सामने वाले को पसंद आएगा और अच्छा भी लगेगा। So this is the right way to tell your name. अगर आप इंट्रोडक्शन देने गए हो तो सबसे पहला पॉइंट आपने बोला greetings, hello ma'am, hello sir. दूसरा पॉइंट आपने बोला thank you sir for giving me this opportunity to introduce myself. दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट आप बोलोगे अपना नाम, तो आप बोलोगे my name is Rohit Kumar, my name is Salman Khan, my name is है ना राहुल गुप्ता। आपको जो बोलना है ये this is the right way to tell your name. आप सब लोग भी अपना नाम चैट में बता सकते हैं कि आपका नाम क्या है। अब आ जाते हैं अगले पॉइंट पर बेटा। अगला पॉइंट है हम कहाँ से हैं, the place we belong to. तो प्लेस और बिलोंग टू को हम पढ़ते हैं तो हम अगला हैशटैग लगाते हैं कि हम कहाँ से हैं। तो यहाँ पर हम लगाएँगे हैशटैग अपना प्लेस बताना है। अब कई लोगों को ये पता ही नहीं कि आपको अपना प्लेस कैसे बताना है। सुन लो मेरी बात ध्यान से, जब भी आप ये बताओगे ना तो आप सबसे पहला पॉइंट तो एक तरीका तो ये होता है कि आप ऐसे बताओ, सिंपल बताओ कि I am from, I am from, I am from Indore. Simple बताइए, आपको ज्यादा भटकने की जरूरत नहीं। I am from Indore, समझ में आ गया? कहां से भैया आप? I am from Indore. तो आपने चौथी लाइन बोली प्लेस की, I am from Indore. लेकिन दिक्कत कहां होती है, हम इसको थोड़ा सा क्रिटिकल बना देते हैं। गलत क्या होता है, जब हम ये बोलते हैं कि I, I am belong to Indore, ये आपका गलत तरीका हो गया दोस्त। क्यों गलत हो गया? क्योंकि आपने अगर ये टेंस फॉर्म में बोला है तो फिर आपको ये एम नहीं लगाना है। Do not use M, ये एम नहीं आता है। आपको सिंपल बोलना है I belong to Indore या I hail from Indore, hail भी बोल सकते हैं। समझ में आया? तो आपको ये नहीं बोलना है, तो आपको क्या बोलना है, तो आपको सिंपली बोलना है I belong to Indore. आप या तो ये बोल दीजिए या ये बोल दीजिए। तो आप बोलेंगे I belong to Indore. अब दूसरा तरीका देखते हैं बेटा, दूसरा तरीका क्या है वो देखिए। कई बार क्या होते हैं, हमारे दो एड्रेस होते हैं, हम रहते कहीं और है और है कहीं और से। जैसे मान लो कि रानी है, अब रानी है तो सनावद की लेकिन रहती इंदौर में है, तो दो एड्रेस हो गए। अब जब वो इंट्रोडक्शन देगी ना अपना, तो अगर जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो आप दोनों एड्रेस मेंशन करो कि अरे यार मैं तो बेसिकली ना दिल्ली से हूँ पर अभी इंदौर में हूँ, अरे यार मैं तो पता है उस गांव से हूँ पर आजकल सनावद में रह रहा हूँ। तो इस तरीके से आप जब दो दो एड्रेस होंगे ना तो दोनों बात आप बताएंगे ताकि सामने वाले को क्लियर हो जाए। ठीक है, तो कैसे बोलेंगे आप, तो एक और सुन लो ध्यान से, आप ऐसे बोलेंगे कि Basically I am from, basically I am from Indore, but at present, at present I am living या staying, I am living in Delhi. ये वाला आपका पॉइंट परफेक्ट बैठता है अगर आप कहीं और से हैं और कहीं और रहते हैं। Basically I am from Indore, actually मैं प्रॉपरली कहाँ से हूँ, मैं इंदौर से हूँ, लेकिन अभी एट प्रेजेंट का मतलब होता है वर्तमान में मैं कहाँ रहता हूँ, दिल्ली में रहता हूँ। तो आप या तो ये बता दीजिए या ये बता दीजिए। अगर आप जहाँ के हैं और वहीं रहते हैं तो टेंशन खत्म हो गया, आप सिंपली बोल देंगे I am from Indore. तो आप ऐसे बोलेंगे I am from Indore itself. जैसे मैंने कहा कि मैं इंदौर का हूँ और मैं इंदौर ही रहता हूँ, तो I am from Indore it's itself, आप इटसेल्फ लगा देंगे। पर अब मैं इंदौर का हूँ और दिल्ली रहता हूँ तो I am from Delhi, I am from Indore, but at present I live in Delhi. I am living in Delhi भी सही है, I live in Delhi भी सही है। समझ में आ गया? क्लियर है कि नहीं है? अरे भाई क्लियर है कि नहीं है? लाइक कर दो फटाफट यार, लाइक करो। हाँ तो मैं बोल रहा हूँ, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और नोट्स बनाओ बढ़िया वाले ताकि ज़िंदगी भर काम में आए। अब आगे बढ़ जाते हैं। अब हमारा अगला पॉइंट है बेटा कौन सा? Your profession. ये पॉइंट उन लोगों के लिए है, your profession, जो लोग नौकरी करते हैं। अगर आप कोई जॉब करते हैं तो आप सिंपली बोल देंगे I am working. ये उन लोगों के लिए पॉइंट है your profession जो जॉब करते हैं। तो यहाँ पर हम इस पॉइंट को हाईलाइट नहीं करेंगे ज़्यादा, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग मुझे पता है जॉब नहीं करते हैं, है ना, तो और जॉब करते हैं तो अच्छी बात है। तो ये पॉइंट सिर्फ प्रोफेशनल लोगों के लिए है, बच्चों के लिए नहीं है। तो इसका सिंपल सा शॉर्टकट में आपको तरीका बताता हूँ कि आप क्या बता देंगे। आप अपना पूरा परिचय बताएँगे कि आई, I am a teacher. जैसे मैं इंग्लिश पढ़ाता हूँ तो I am a English teacher, I am English teacher, I am English teacher at Delhi Public School Bhopal. तो अगर आप एक टीचर हैं तो ये मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, आप कुछ और भी हो सकते हैं, हम सबका प्रोफेशन अलग है। मान लीजिए कोई आप गवर्नमेंट कर्मचारी है तो आप क्या बोलेंगे, I am a, I am director at this sector. आप में से हो सकता है कोई डॉक्टर हो, किसी हॉस्पिटल में काम करता हो, तो आप बोलेंगे I am a neurosurgeon and I am working at hospital, at this hospital, इस तरीके से।
तो ये केवल उन लोगों के लिए हैं जो ऑलरेडी किसी पोस्ट पर हैं। मान लो कि आप ड्राइवर हैं तो आप बोलेंगे I am a driver and I am working for this company, तो एक आपका प्रोफेशन पता चल जाएगा वहाँ से। अदरवाइज अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको बोलने की जरूरत नहीं है, आप ये पॉइंट लीव कर देंगे। If you are a student leave this point, ठीक है। कई बच्चे बोल रहे होंगे सर सामने इधर क्या देखते हो, इधर एक एलईडी लगी हुई है। क्या लगी हुई है? एलईडी। ये बोर्ड सामने भी लगा हुआ है जिसमें मैं आपकी कमेंट्स पढ़ता हूँ, कमेंट्स, क्योंकि आप सब लोग बहुत सारी कमेंट्स कर रहे हैं ना। चलिए, तो ये आपका प्रोफेशन हो जाएगा। फटाफट थोड़ा कवर करते हैं। अगला पॉइंट है हमारा एजुकेशन। अब थर्ड पॉइंट या जो अगला पॉइंट है, हमें अपना एजुकेशन बताना कैसे। कई लोगों को अपना एजुकेशन बताता ही नहीं आता है, तो कैसे बताना है। और ये सीक्वेंस भी यही रखना, जब इंटरव्यू देने जाओ, कोचिंग में जाओ, क्लास में जाओ, कॉलेज में जाओ, प्रोफेशनल ट्रेनिंग में जाओ, तो आपको इसी पैटर्न से सारे पॉइंट्स बताना है जो मैं सिखा रहा हूँ। पहले ग्रीट करो, फिर thank you बोलो, फिर नाम बताओ, फिर आपकी जगह बताओ, ये कंपलसरी नहीं है। और ये एजुकेशन, अब आपको अपना एजुकेशन बताना है, तो एजुकेशन कैसे बताना है मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर हमने लगाया हैशटैग और हम बताएँगे, हम अपना बताएँगे एजुकेशन। अच्छा लग रहा हो, कुछ नया सीखने को मिल रहा हो, प्लीज़ सपोर्ट करिए मुझे, आपके सपोर्ट की नीड है। <laughs> सर ये क्या बोल रहे हैं सर, हमें आपके सपोर्ट की नीड है, है ना। घासीराम बोल रहा है कि सर हमें आपके सपोर्ट की नीड है सर। चल भाई ठीक है, मुझे भी ज़रूरत है तुम्हारी, तुम्हें भी मेरी ज़रूरत है, है ना। बिना स्टूडेंट्स के टीचर क्या करेगा और बिना टीचर के स्टूडेंट क्या करेगा, तो दोनों की ज़रूरत है। इसलिए फटाफट लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो और 5 व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो की लिंक जानी चाहिए, ठीक है। और लास्ट में होमवर्क दे के जाऊँगा, जल्दी नहीं जाना, पक्की इंग्लिश करनी है, पक्का सीखना है ना, तो पूरा वीडियो देखो। अभी तो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, फिर लास्ट में एक साथ हम पूरा इंट्रोडक्शन लिखेंगे। मेरे पास है, आप टेंशन मत लेना, नोट्स बने भैया, यहाँ देखो ऐसा पूरा लिखेंगे, पर अभी पहले मैं आपको एक एक पॉइंट को डिटेल में बता रहा हूँ, क्योंकि मैं सीधा इसको पढ़ दूँगा तो आपको मजा नहीं आएगा कि सर ने तो बस पढ़ दिया, बना के लाए थे। बेटा पीपीटी को बनाने में 7-8 घंटे लग जाते हैं, एक एक चीज को सेट करना पड़ता है, बहुत टाइम लगता है। मैं इतना अच्छा नहीं हूँ कंप्यूटर में, पर मुझे पता है आप लोग वेट करते दिन भर, इसलिए बनाना पड़ता है, ठीक है। चलिए, और आज की एक्टिविटी भी बताऊँगा क्या है। एजुकेशन की बात करते हैं। देखो जब भी आप एजुकेशन बताओ तो आप एक लाइन बोल दो। आप क्या लाइन बोल देंगे? आप ये लाइन चिपका दो सामने वाले को कि as far as my education या क्वालिफिकेशन, जो भी आपको बोलना हो, my education is concern, as far as my education is concern. ये लाइन का मतलब क्या होता है? इस लाइन का मतलब होता है जहाँ तक मेरे एजुकेशन की बात हो। जब भी हम किसी को अपना एजुकेशन बता रहे हैं, जब भी हम किसी को अपने क्वालिफिकेशंस के बारे में बता रहे हैं, तब हमें प्रॉपर तरीके से बताना है। पहले हम अपनी स्कूलिंग के बारे में बताएँगे, फिर हम अपने कॉलेज के बारे में बताएँगे, फिर हम अपने मास्टर्स के बारे में बताएँगे, और फिर हम अपने बताएँगे किसके बारे में। Then we will talk about our experience. So there is a proper sequence to talk about your education. सीधा ही बता दिया मैंने तो ग्रेजुएशन किया है, मजा नहीं आता है, इंप्रेसिव नहीं होता है। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले आपने लाइन बोलना है। ये लाइन का मीनिंग होता है कि जहाँ तक मेरे पढ़ाई की बात है, अब आपको बताना है। अगर आपने स्कूलिंग कर ली है, अगर आप स्कूल में हैं, अगर आप स्कूल में हैं तो आप एक सिंपल सी लाइन बोल देंगे। स्कूल में है तो आप ये बोल देंगे कि I study in eighth standard, I study in eighth standard at Geeta Devi public school, Geeta Devi public school Indore. तो ये उन बच्चों के लिए है जो सिर्फ स्कूल में है। समझ में आया? बस स्कूल वालों का काम खत्म हो गया, स्कूल वालों को और कुछ नहीं बोलना है कि भाई मैं अब ये यहाँ पर हम क्लास बोलते हैं। आप में से कई बच्चे क्या बोलते हैं, I study in third class. आ third class क्या होता है? थर्ड क्लास तो उसको ही बोलते हैं जिसका कोई स्टैंडर्ड नहीं होता है। तो आपको स्टैंडर्ड लगाना है। स्टैंडर्ड मतलब कक्षा होता है, कौन सी कक्षा में, तो eighth standard, eleventh standard, twelfth standard, ये वर्ड आप बोलना सीखो, ठीक है। तो ये किनके लिए? स्कूल वालों के लिए। अगर आप स्कूल वाले नहीं हैं तो फिर ये कोई काम के आपके लिए नहीं है, तो इसको मैं यहाँ पर हटा देता हूँ। अब जो ऐसे लोग जो जॉब करते हैं या फिर जो कॉलेज में है उनको कैसे देना है, उनका परिचय हम लिखेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिखा पॉइंट नंबर वन। थोड़ा टाइम लगेगा, मैं समझ सकता हूँ कि आपको इंग्लिश सीखने की बहुत जल्दी है, लेकिन थोड़ा टाइम देखिए, एक घंटे ही मांगा है ना, वन आवर में पूरा सिखा दूँगा मैं आपको, पक्का करके भेजूँगा। ऐसा खिलाड़ी जिसको मैं टेस्ट भी खेलने को दूँ, मैं वनडे भी खिलाऊं, मैं ट्वेंटी भी खिलाऊं, कहीं भी भेज दूं, पक्का खिलाड़ी चाहिए मुझे। और पक्का बनने के लिए डिटेल में पढ़ना पड़ता है। ऐसे पढ़ो अंग्रेजी की अंग्रेजी पढ़ा दो, ऐसे पढ़ो कि पढ़ा दो, तभी तो मजा आएगा ना दोस्त। चलिए, तो सबसे पहली बात आप बोलेंगे I did my schooling, I did my schooling from, I did my schooling from Alpine Public School, Alpine Public School, Alpine Public School Indore. यहाँ जगह फालतू में घेरेगा, यहाँ लिख देता हूँ अल्पाइन पब्लिक स्कूल इंदौर।
तो आपको पहला पॉइंट जो बताना है ना बेटा, पहला पॉइंट आपको बताना है, जैसे आप कॉलेज में हैं तो पहला पॉइंट बताएँगे कि आपने अपनी स्कूलिंग कहाँ से की। अब आप में से, से कई लोग होंगे जिन्होंने अपनी स्कूलिंग अलग-अलग जगह से की है। मान लो आपने अपनी स्कूलिंग गवर्नमेंट प्लेस से की है, जैसे मैंने गवर्नमेंट स्टड, मैंने गवर्नमेंट में पढ़ा है, तो मैं क्या बोलूँगा, I did my schooling from government high school Gogawan, तो मैंने इस तरीके से बोल दिया। तो कोई भी एक स्कूल का नाम जहाँ से आपने नाइन टेंथ की है या जहाँ से आपने इलेवन ट्वेल्थ की है, किसी एक स्कूल का नाम आपको बता देना है। इससे सामने वाले को एक अंडरस्टैंडिंग आती है कि आपने पढ़ाई कहाँ से की, आपका बचपन कहाँ बीता है, इस तरीके से आप बता देंगे। आप दूसरा पॉइंट बताएँगे, अगर आपका ग्रेजुएशन हो गया हो तो आप अपना ग्रेजुएशन कैसे बताएँगे, तो आप बोलेंगे I, I have completed my bachelors या I have completed my graduation, my graduation, या सीधा बोल दो I have completed B Com, shortcut चलते हैं, बी कॉम फ्रॉम, आप बोल दो किसी भी कॉलेज से, तो आपने बोल दिया गुजराती कॉलेज, आपने बोल दिया गुजराती कॉलेज है ना, इंदौर, ठीक है। आपने क्या बोल दिया, I have completed my, आपने कौन से कॉलेज से पढ़ाई की है पता बताइए, आप लोग भी बताइए, आप बताइए कि आपका एजुकेशन क्या है, आपने कौन से कॉलेज से पढ़ाई की है, बताओ बताओ। I have completed my graduation या I have completed my B Com from Gujarati college Indore, इस तरीके से आप अपना बता देंगे कॉलेज। अब मान लीजिए कि आप मास्टर्स कर रहे हैं, आपका एमबीए चल रहा है क्योंकि ग्रेजुएशन हो गया है, अब आप में से कुछ लोग मास्टर की डिग्री कर रहे हैं। अगर आपकी मास्टर की डिग्री कंप्लीट हो गई है तो आप यहाँ पर सेम लाइन बोलेंगे कि I have completed my MBA from this college. अगर आपने एमएससी किया है तो आप बोलेंगे I have completed MSc from this college. आपको अपने कॉलेज का नाम जरूर मेंशन करना है ताकि ये समझ में आ जाए, ताकि, ताकि ये समझ में आ जाए कि आप किस कॉलेज से हैं और आप किस एरिया से हैं। समझ में आ गया कि नहीं आया? आ गया? आराम आराम से, इतनी फास्ट चैट लिखते हैं ना, मजा नहीं आता। चलिए ठीक है, I have completed B Com from Gujarati college Indore, इस तरीके से बोल। अगर मान लो आप अपना मास्टर्स कर रहे हैं तो आप लिखेंगे at present, at present I am pursuing, I am pursuing MBA from, I am pursuing MBA from Arihant college, Arihant college Indore. मैं एक सैंपल लिख रहा हूं, आप यहां पर चेंज करेंगे। आप जब, आप जब अपना लिखेंगे ना तो जो भी डिग्री आपने की है वहां पर आप बदलाव कर देना इस तरीके से। अगर आपने अपना एमबीए कर लिया है तो आप सिंपल लिखेंगे I have completed my MBA, I have completed my MBA from this college. अगर आप अभी फिलहाल में कहीं पर जॉब करते हैं तो आप यहां पर ऐसा लिखेंगे कि at present, At present I am working, I am working as a HR manager, जो भी आपको बोलना है, ठीक है, as a teacher at this, या एज अ ट्रेनर, आप ट्रेनर बोल सकते हैं, as a trainer at this private limited, this private limited, मैं शॉर्टकट में लिख दिया है, ठीक है। तो यहां पर आप कंपनी का नाम डाल देंगे। तो अब मैं आपको बताऊं कि मान लो कि भाई आप एक एम्प्लॉय हैं और आपको कहा गया कि अपने क्वालिफिकेशन के बारे में बताओ, तो कैसे बताएंगे? तो आप यहां से शुरू करेंगे। As far as my education is concerned, I did my schooling from this school, I have completed my bachelor's in arts from this college, I have also completed my master's in this particular subject from this college. At present I am working as a HR manager in this company. ये हो गया किसका परिचय, जो जॉब वाला है। अगर आप स्कूल में हैं तो आप क्या बोलेंगे, I study in fourth standard at this school, ये खत्म हो गया आपका। अगर आप कॉलेज में हैं और अगर आपका बैचलर्स चल रहा है तो फिर आपको यही तक बोलना है कि I did my schooling from this government school and at present I am pursuing BCom from this college. Clear है, समझ में आ गया कैसे बताना है? ओके, आगे बढ़ जाते हैं। अब आगे बढ़ जाते हैं, स्किल एक्सपीरियंस को छोड़ दो क्योंकि ये एक बहुत बड़ा पार्ट होता है जिसमें हम बता सकते हैं कि आपके पास जितनी भी डिग्रियां होती है, अनुभव होता है, तो वहां पर आप ये पॉइंट जोड़ देंगे कि I have experience of 3 years as a computer operator. तो ये बताना बहुत आसान होता है। ये उनके लिए पॉइंट है जो जॉब के लिए इंटरव्यू दे रहे हैं या जिस जो अनुभवी हैं, जिनकी उम्र ज़्यादा है और जो पहले किसी प्रोजेक्ट पर काम कर चुके हैं, उनके लिए। तो मैं लिखवाता नहीं हूं, आपको सिंपली बता देता हूं कि अगर आपको एक्सपीरियंस हो या स्किल्स में किसी मास्टर हो तो आप बताएंगे कि I have experience of 5 years as a HR manager, I have experience of 10 years as this director of this board. तो आप इस तरीके से बता सकते हैं। अब अगला पॉइंट आता है most important point, that is family. क्या हम लोगों को अपनी फैमिली के बारे में बताते आता है? अरे कई लोग तो अपनी फैमिली में अपने पापा मम्मी का नाम बताते हैं। भैया पापा मम्मी का नाम कभी नहीं बताना है। तो सर बताना क्या है, मैं बताता हूँ। देखिए अब हम हैशटैग लगाएंगे। हमारा अगला हैशटैग है कि how to talk about our family. तो हम आज बात करेंगे अपनी फैमिली के बारे में। तो जब फैमिली के बारे में बताना हो तो सबसे पहले आप ये लाइन बोलेंगे कि एज फार, ये फार है, फोर नहीं है, as far as my family is concern, my family. देखो आप में से कई लोग होंगे जिनको इस बुक की आवश्यकता होगी। ये मेरी बुक है जिसका नाम है मास स्पोकन इंग्लिश बुक। ये बुक में प्रैक्टिस शीट्स भी दे रखी है और सारी चीज को मैंने डिटेल में पढ़ाया है। तो इसमें भी सेकंड चैप्टर वही है, how to introduce yourself. कौन सा चैप्टर है भाई? सेकंड चैप्टर है। तो आप ये बुक ऑर्डर कर सकते हैं, मैं प्रेशराइज नहीं कर रहा हूं, बस ये बुक आप चाहो तो ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये बुक में मैंने पूरा इंट्रोडक्शन आपको दे रखा है कि आप कहाँ से हैं, आप कैसे बात करेंगे, तो सारा इंट्रोडक्शन मैंने यहाँ पर दे रखा है। अगर आप चाहो तो इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करने के लिए आपको Mass Study App पर जाना पड़ेगा और वहाँ जाकर आप जो है इस बुक को बुक कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो this is book Mass Spoken English, बहुत बढ़िया बुक है, आप जो है इसे ऑर्डर कर सकते हैं। चलिए, तो as far as my family is concern, जहाँ तक मेरे परिवार की बात है, आप सबसे पहले ये बताएँगे पॉइंट नंबर वन में कि आपके परिवार में किस पैटर्न का परिवार है। तो परिवार दो प्रकार के होते हैं। अगर आपका परिवार ज्वाइंट है तो आप बोलेंगे I have joint family. अगर आपका परिवार बड़ा परिवार है तो आप बोलेंगे ज्वाइंट फैमिली। और अगर आपका परिवार छोटा परिवार है तो आप बोलेंगे न्यूक्लियर फैमिली। न्यूक्लियर फैमिली समझ में आया कि नहीं आया? भाई हमें ये तो बताओ ना कि कितने लोग रहते हैं। सर ज्वाइंट फैमिली क्या होती है, न्यूक्लियर फैमिली क्या होती है? अगर आपके परिवार में आप और आपके मम्मी पापा और बस आपके भाई बहन रहते हैं तो ये न्यूक्लियर फैमिली हो गई, छोटा परिवार हो गया। ज्वाइंट परिवार क्या, काका भी है, बाबा भी है, मामा भी है, कोई भी, मतलब आपके मम्मी पापा के अलावा, आपके भाई बहनों के अलावा अगर दो चार सदस्य और रहते हैं तो वो ज्वाइंट फैमिली हो गई। तो बड़ा परिवार हो, आठ दस पंद्रह बीस पचास मेंबर्स हो, ज्वाइंट फैमिली है। चार पाँच लोग ही हो तो न्यूक्लियर फैमिली। आपको अपने फैमिली के बारे में बात हमेशा यहाँ से शुरू करनी चाहिए। जब भी आपको कहा जाए कि tell me something about your family, तो आपको शुरुआत कहाँ से करनी है? आप यहाँ से करेंगे कि as far as my family is concern, जहाँ तक मेरे परिवार की बात है, I have a joint family, मेरा एक सिम-, एक संयुक्त परिवार है, संयुक्त। और छोटा परिवार हो तो न्यूक्लियर फैमिली। फिर आप बताएँगे आपके परिवार में कितने मेंबर है, तो आप देयर का इस्तेमाल करेंगे। आप बोलेंगे there are, यहाँ पर आप एडिट कर लेना आपको जो पॉइंट लगे, five members in my family, जितने भी मेंबर्स है आप बताएँगे there are five members in my family. कैसे बोलेंगे? There are five members in my family. तो यहाँ पर आपके परिवार में जितने भी मेंबर है आप बता देंगे। तीसरा पॉइंट आप बताएँगे आपने किसके बारे में, आपने न बता दिया, अब आप बताएँगे अपने फादर के बारे में कि my father is, my father is, my father is क्या है, आपके पापा क्या है, my father is a doctor, जो भी, जैसे मेरे पिताजी किसान हैं तो मैंने यहाँ पे लिख दिया फार्मर। और यहीं पर बताएँगे अपनी मम्मी के बारे में, my mother is, आपकी माँ माताजी जो भी करती हैं आप बता देंगे my mother is.
My mother is home maker. कई लोग यहाँ पर हाउस वाइफ बोलते हैं, बहुत बड़ी गलती करते हैं। होम मेकर या फिर आप बोलेंगे होम मैनेजर। क्या बोलेंगे? Home manager. भैया अपनी मम्मी को हाथ जोड़ के निवेदन है कि अपनी मम्मी को हाउस वाइफ बोलना बंद करो। मम्मी क्या पूरे घर की पत्नी है क्या? घर में काका बाबा दादा सबके रहते। हम बोलते हैं हाउस वाइफ है मेरी मम्मी। हाउस का मतलब घर होता है और वाइफ का मतलब पत्नी, तो पूरे घर की पत्नी है क्या? शर्म नहीं आती बोलते? पुराना वर्ड हो गया है। हमें बोलना है कि हमारी मम्मी होम मेकर है, यानी कि हमारी मम्मी पूरे घर को बनाती है, घर को संभाल के रखती है। या फिर हमारी मम्मी होम मैनेजर है, होम मैनेजर यानी कि घर को मैनेज करती है। तो आपकी मम्मी क्या हो गई? होम मैनेजर हो गई। तो जब भी आप बोलोगे तो आप ये बताओगे। और अगर आपकी मम्मी जॉब करती है तो बात ही खत्म हो गई। आप बोलोगे अपनी मम्मी के लिए एक लाइक तो बनता है ना, आपकी माँ के लिए फटाफट एक लाइक कर दीजिए। अगर माँ को मोहब्बत करते हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपको बताना है कि अपने पापा के बारे में। तो let's talk about your father. Mummy papa का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है। जब तक आपके पापा मम्मी का नाम नहीं पूछा जाए कभी उनका नाम मत बताओ। आपको ये बताना है कि आपके मम्मी पापा करते क्या है, क्योंकि सामने वाले को आपके मम्मी पापा के प्रोफेशन से मतलब है। जैसे मैंने बताया कि my father is a farmer, तो मेरे पापा किसान हैं, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किसान बैकग्राउंड से आता है तो कैसा माहौल रहा होगा घर में। मैंने अगर मैं बोलूँ कि मेरे पापा डॉक्टर हैं तो कैसा माहौल रहा होगा घर में, तो इसीलिए उनका प्रोफेशन बताना है। आगे अगर आपको पूछा जाता है कि वो क्या नाम है तो बताना है, ठीक है। चौथा पॉइंट, लाइक नहीं कर रहे हो भाई, लाइक करो फटाफट, पांच हजार लाइक्स करो फटाफट भाई। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। जो लोग लेट आए हैं, क्लास में मजा आ रहा है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, है ना। 75 हार्ड इंग्लिश चैलेंज 75 दिन तक चलेगा नॉन स्टॉप। तो प्लीज़ रेगुलर क्लास आइए, समय पर क्लास आइए, और अगर लेट आते हो तो फिर इस क्लास को ख़त्म होने के बाद शुरू से देख लेना। ये ख़त्म कर दो शुरू से। ये Mass Study App पर भी अवेलेबल हो जाएगी ये क्लास। ये वीडियो जैसे ही ख़त्म होगा ना ये क्लास, तो मैं Mass Study App पर एक कोर्स बना के डाल दूंगा। तो ऐप में से ऐसे लोग जिनको ऐड नहीं देखना है, ऐड नहीं देखना है, तो वहाँ पर जाके पचास सौ रुपये पे करके आप इस क्लास को ज्वाइन कर लेना, जो भी प्राइस रहेगा। तो my father is a farmer and my mother is a home maker या होम मैनेजर। अब चौथा पॉइंट हम बताएंगे अपने भाई बहनों के बारे में। तो I have to siblings. आपको छोड़ के आपके कितने भाई बहन हैं आप यहाँ पर लिखेंगे। आपको जो भी लिखना हो, आप मान लो आप, आप अगर अकेले हैं तो फिर आपको ये पॉइंट नहीं बोलना है, ठीक है। अगर आपको छोड़कर आपका एक सिबलिंग है तो आप बोलेंगे I have a sibling, one sibling.
एस नहीं लगाना है, ठीक है। ये पॉइंट जो चार पॉइंट है आपको अपने बारे में क्या करना है, बताना है। जो मैं आपको पूरा एक डेमो भी बताऊंगा, मैं मैंने पूरा डेमो बता बना रखा है, पर अभी मैं क्या कर रहा हूं, सिर्फ आपको ये बता रहा हूं। क्या बता रहा हूं बेटा, कि कैसे आप अपने, अ, बारे में बताएंगे। कहाँ गया, आ, कहाँ चला गया, अरे पीछे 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 घूम गया, ये रहा, ठीक है। एस फॉर एस माई, तो यहाँ पर ये चार पॉइंट आपको कवर अप करने हैं। If you know this four points then easily you can know about your family. अब वापस बैक करते हैं, अगला पॉइंट हमारा है हॉबी के बारे में। अब अपनी हॉबीज के बारे में आप कैसे बताएंगे, how will you talk about your hobby. तो देखो हॉबीज को हम यहाँ पर टारगेट करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है, यहाँ पर हैशटैग लगाएंगे how to talk about your hobby. तो कोई अगर आपकी हॉबीज पूछता है या आपको पूरे इंट्रोडक्शन में हॉबीज बतानी है तो आप सबसे पहला पॉइंट हॉबीज बताने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका नंबर वन क्या है, आप ऐसे बताएंगे सिंपली कि माय, माय हॉबीज आर, मुझे ये बताओ कि हॉबीज में डबल बी आता है, हॉबी की स्पेलिंग बताओ। हॉबी में सिंगल बी आता है, डबल बी आता है, डबल बी आता है। चलिए तो यहां पर हम लिखेंगे my hobbies are, my hobbies are. अब आपकी कम से कम कोई दो हॉबीज तो होनी चाहिए, क्योंकि भाई देखो कभी भी कोई व्यक्ति अगर आपसे बात करना चाहता है तो किस पॉइंट पे बात करेगा, तो कुछ तो पसंद करते हैं ना आप। तो आपकी क्या हॉबी है बताएंगे। तो आपने बोला कि my hobbies are dancing, my hobbies are dancing and singing. ये इस तरीके से आप पहला तरीका तो ये तरीका हो गया। अब दूसरा तरीका क्या है बताने का, कोई बताएगा मुझे चैट में? दूसरा तरीका होता है आप ये ऐसे बताएंगे, I like to dance, मुझे डांस करना पसंद है, and I like to sing, मुझे गाना गाना भी पसंद है। अब कभी भी अगर आप जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो जॉब इंटरव्यू में अपनी हॉबीज सोच समझ कर बताना, क्योंकि जैसे आपने कहा कि आपकी हॉबीज ये, सामने वाला उस पर पचास क्वेश्चन पूछेगा। जैसे आपने कहा कि मैं hobbies are dancing and singing, अच्छा तो पहला क्वेश्चन बनेगा who is your favourite dancer, आपका फेवरेट डांसर कौन सा है। अब आपने तुक्का मारा कि मेरा फेवरेट डांसर तो आ, कौन है, गणेश आचार्य है, है ना, वो पहलवान गणेश आचार्य है। तो अच्छा वो क्वेश्चन पूछा गणेश आचार्य जी कहाँ पैदा हुए बताओ। आप बोलोगे मुझे तो पता ही नहीं है। अच्छा तो फिर तेरा फेवरेट कैसे हो गया भाई, तुम्हें यही नहीं पता अपना फेवरेट डांसर कहाँ पैदा हुआ, उसने कौन से गाने में डांस किया, कोरियोग्राफी की। तो इसीलिए whenever you choose your two hobbies choose it wisely. समझ में आया? बुद्धि का प्रयोग करना है। वैसे बताओ आपकी हॉबीज क्या क्या है, वैसे बताओ आपकी हॉबीज क्या क्या है, फटाफट बताओ आपकी हॉबीज क्या है, बताओ बताओ।
आपकी हॉबीज क्या क्या है, व्हाट डू यू लाइक। तो इस तरीके से दो पैटर्न में हॉबीज। आप सर हॉबीज क्या क्या हो सकती है, आप बोल सकते हैं reading books, my hobbies are reading books. किसी की हॉबी हो सकती है my hobbies are playing cricket and reading books. किसी की एक हॉबी हो सकती है आई लाइक स्लीपिंग ओनली। जैसे घासीराम बोल रहा है कि सर मुझे तो ना सोना अच्छा लगता है, आई लाइक स्लीपिंग, है ना, या आई लाइक टू स्लीप। इस तरीके से आप बता सकते हैं। तो इस पैटर्न में आप कम से कम अपनी दो हॉबीज हमेशा बना के रखें, दिक्कत नहीं आएगी। अगला पॉइंट क्या है, स्ट्रेंथ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो अपनी ताकत बताएँ, नहीं तो नहीं बताएँ। तो आप अपनी स्ट्रेंथ कैसे बताएँगे तो वो देख लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो स्ट्रेंथ कैसे बताएँगे, तो हैशटैग लगाओ, तो यहाँ हम बताएँगे अपनी स्ट्रेंथ, है ना, वही बताएँगे ना, स्ट्रेंथ ही है ना अगला पॉइंट, ठीक है। अब अपनी स्ट्रेंथ कैसे बताएँगे, तो स्ट्रेंथ का मतलब होता है कि प्रोफेशनली आप किस काम में बहुत अच्छे हैं। अगर आप पर्सनल इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, फैमिली गैदरिंग में जाते हैं, तो वहाँ पर आप सिंपल बोलेंगे कि मेरे, मेरी जो ताकत है मेरे पापा मम्मी है, भैया भाभी हैं, वो ठीक है, है ना। लेकिन आपकी स्ट्रेंथ, जैसे घासीराम ने बोला कि मेरी स्ट्रेंथ पता है, मैं ना, मैं पचास रोटी खा सकता हूँ। पचास रोटी नहीं खा सकते, पर पंद्रह रोटी खा सकते हैं। पंद्रह रोटी खा सकता हूँ चपातीस। अरे भैया स्ट्रेंथ नहीं है ये, इंसान हो ना आप, इंसानों की तरह खाओ। तो फिर सर किसकी बात कर रहे हैं आप? मैं बात कर रहा हूँ प्रोफेशनल स्ट्रेंथ की, कि कोई अच्छा गुड कम्युनिकेटर होता है, कोई अच्छा लीडर होता है। तो आप बोलेंगे कि my strength is, my strength, my strength is my communication skills, my communication skills. जैसे आपकी स्ट्रेंथ क्या-क्या हो सकती है, आपकी स्किल्स हो सकती है आपकी कंप्यूटर स्किल्स, कि आपको कंप्यूटर अच्छे से आता है तो आप बोलेंगे कंप्यूटर स्किल्स। आप बोल सकते हैं मेरी लीडरशिप स्किल्स बहुत अच्छी है, तो आप बोल सकते हैं लीडरशिप स्किल्स। अगर आप बोल सकते हैं कि मेरी लैंग्वेज मेरी ताकत है, तो आप बोल सकते हैं मेरी लैंग्वेज स्किल्स मेरी ताकत है। आपको जो अच्छा लगता है वो आपकी ताकत है और आप अपनी स्ट्रेंथ इस तरीके से बताएँगे। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? क्लियर है? अगर आपको मजा आ रहा है पढ़ने में तो आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज में एनरोल भी कर सकते हैं। हमारे ऑनलाइन कोर्सेज में आने के लिए Mass Study App डाउनलोड करिए। ऐप की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट में भी ऐप की लिंक दे रखी है, तो वहाँ पर भी आपको नोट्स मिल जाएँगे, टेस्ट मिल जाएँगे, हमारे ऑनलाइन कोर्सेज भी मिल जाएँगे, जहाँ पर हम फेस टू फेस आपको पढ़ाएँगे। यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ, आप मुझसे सिर्फ बात कर सकते हैं चैट के माध्यम से। वहाँ पर आप मुझसे और मेरी टीम से लाइव बात कर पाएँगे। आप कुछ बोलेंगे, हम कुछ बोलेंगे, तो ज़रूर ज्वाइन करें।
ठीक है, अब अगला पॉइंट देखते हैं। लास्ट वाला पॉइंट आ गया गोल। वीकनेस हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि वीकनेस आजकल नहीं बताई जाती है, तो पूछे तो ही बताना है। गोल यानी कि आप क्या बनना चाहते हैं, तो आपका गोल हम देखेंगे। तो हैशटैग लगा दिया व्हाट इज योर गोल, तो हमने यहाँ पे लिखा हमारा गोल क्या है। तो हम गोल अपना कैसे बताएँगे, तो आप बोलेंगे कि आप क्या बनना चाहते हैं, तो आप बोलेंगे आई वांट टू बिकम या be, I want to become a doctor in my professional life या इन माई लाइफ। आप में से कुछ लोग हो सकते हैं कि कुछ लोग इंजीनियर बनना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर इंजीनियर लिख लेंगे। अगर आप एक अच्छा टीचर बनना चाहते हैं तो आप टीचर लिख देंगे। आप बताओ आप में से आप लोग क्या बनना चाहते हैं, what do you want to become in your life. मैंने क्वेश्चन पूछा आपसे कि what do you want to become in your life, तो कैसे बनाएँगे, है ना। घासिया बोल रहा है सर मैं गधा बनना चाहता हूँ। गधे की बात नहीं, क्या बनना चाहते हैं भाई, what do you want to become in your life, तो लिखिए फटाफट, ठीक है। चलिए, बहुत मजा आ रहा है क्लास में, वेरी गुड। काफी लोग जुड़े हैं इंडिया के साथ साथ आउट ऑफ इंडिया के स्टूडेंट्स भी आजकल Mass Study पर बहुत सारे लोग आते हैं, क्लास ज्वाइन करते हैं। I am so thankful to them. चलिए, तो goal I want to become a doctor in my life, समझ में आ गया, क्लियर है, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक प्रॉपर इंट्रोडक्शन हो गया। अब लास्ट में हम क्या करेंगे, एक थैंक यू नोट बोलेंगे। तो थैंक यू नोट भी हम यहाँ पर देंगे। क्या करेंगे, थैंक यू नोट देंगे, थैंक यू नोट हम देंगे, ठीक है। थैंक यू नोट क्या होता है, तो थैंक यू नोट में हम ये बोलेंगे कि that's all about me, that's all about me, और लास्ट में बोलेंगे थैंक यू, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट पॉइंट होगा और इस तरीके से हम अपना इंट्रोडक्शन कंप्लीट करेंगे। तो मैंने सारे पॉइंट्स को आपको डिटेल में समझा दिया है, सात आठ पॉइंट जो भी थे। अब बेटा हम क्या करेंगे, ये पॉइंट्स मैंने आपको समझा दिए हैं सारे कि पहले ग्रीटिंग देना है, फिर थैंक यू बोलना है, फिर नाम बताना है, आप कहाँ से वो बताना है, आपकी प्रोफेशनल स्किल्स बतानी है, आपका एजुकेशन बताना है, आपकी स्किल्स बतानी है, फैमिली बतानी है, हॉबी बतानी है, ये सारा बता दिया। एक एक को डिटेल में मैंने समझा भी दिया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब बारी आती है एक डमी इंट्रोडक्शन की। तो मान लेते हैं कि आप पंद्रह साल के हैं। अब हम, अब असली मजा आएगा क्योंकि अब मैंने एक सैंपल बना के रखा है कि मान लीजिए कि अगर आप, अगर मान लो कि मेरा नाम क्या है, मेरा नाम मितांश यादव है और मैं क्या करता हूं, मैं आठवीं में पढ़ता हूं, तो मैं अपना इंट्रोडक्शन कैसे दूँगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको आपके सामने अपना इंट्रोडक्शन देके बताता हूं। सबसे पहले मैं क्या बोलूंगा, आप मेरा इंट्रोडक्शन ध्यान से सुनना, है ना, और कुछ गलती हो तो बताना, और आपको मेरा इंट्रोडक्शन कैसे लगा वो जरूर बताना, ठीक है। तो अरे मैं मितांश का क्या देता हूं, मैं अपना इंट्रोडक्शन ही दे देता हूं। तैयार है सब लोग सुनने के लिए? एक्साइटेड हो? अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, नहीं अच्छा लगे तो मत करना। चलिए, तो स्टार्ट करते हैं। रेडी? चलिए। Hello sir, hello ma'am, thank you so much for giving me this opportunity to introduce myself. My name is Kamlesh Yadav. Basically I am from Sanawad. At present I am living in Indore. As far as my education is concerned, I did my schooling from, uh, Government Higher Secondary School, Khargone. I have completed my bachelor's in commerce from Gujarati College, Indore. I have also completed my master's in MBA from Aryan College, Indore. At present, I am, uh, I am teaching on YouTube 75 hard spoken English course. As far as my family is concerned, I have a nuclear family. There are 5 members in my family. My father is a farmer and my mother is a homemaker. I have 2 siblings. My hobbies are reading books and watching movies. My strength is my communication skills. I want to become a successful English language trainer in my life. That's all about me. Thank you. बताओ कैसा लगा? कोई पोज नहीं, आंखों में आंखें डालकर, सामने कोई नहीं बैठा है, कैमरा है, है ना? तो बताओ मेरा इंट्रोडक्शन कैसा लगा? क्या आप भी अपना ऐसा इंट्रोडक्शन दे सकते हैं? बताइए कैसा लगा? कितने 10 आउट ऑफ में से कितने मार्क्स देंगे आप? क्योंकि आपको भी ऐसा इंटरव्यू सीखना ही है भाई, ऐसा इंट्रोडक्शन आपको देना ही है, इतना परफेक्ट बोलना है, ठीक है? चलिए तो यहां पर आप देखेंगे, फटाफट लाइक कर दीजिए अगर अच्छा लगा हो तो। अब आपको होमवर्क भी देके जाऊंगा, उसके पहले अभी तो बहुत सारा बचा है, क्लास लगभग सवा घंटे डेढ़ घंटे चलेगी, ठीक है? इसलिए आपको जल्दीबाजी नहीं करना है और कंसिस्टेंसी मेंटेन करना है। हम इंग्लिश क्यों नहीं सीख पाते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं हम यहाँ वीडियो देखा, वहाँ वीडियो देखा, ऐसे काम नहीं चलेगा। एक जगह देखो और उसको सिस्टमेटिक देखो। मैं सिस्टमेटिक पढ़ाता हूँ ना, ये डे 1, डे 2, डे 3, ताकि हर एक चीज हमारी कवर हो पाए और हम प्रॉपरली सीख पाए, वरना ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेंगे तो मजा नहीं आएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक मितांश यादव का thank you, thank you so much, सब लोग 10 में से 10 मार्क्स दे रहे हैं, थैंक यू सो मच यार, अच्छी बात है, पर आपको भी लाना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़े, आगे बढ़े, thank you, thank you everybody. चलिए देखिए सबसे पहले यहां पर एक मितांश का इंटरव्यू है, इंट्रोडक्शन है, हम कैसे देखेंगे। Thank you sir for giving me this opportunity. यहां चांस भी बोल सकते हैं, अपॉर्चुनिटी भी बोल सकते हैं। Opportunity to introduce myself. My name is Mitansh Yadav, I am 15 years old. आप अपनी एज बता सकते हैं अगर आप स्कूल में हैं तो, अगर आप बड़े हैं तो आप अपनी एज कभी नहीं बताएंगे। I am from Indore. As far as my education is concern, तो आप यहां पर देखिए, क्या अगर जहां तक मेरे एजुकेशन की बात है, I study in 8 standard 8 Delhi public school Indore. मैं 8वीं कक्षा में पढ़ता हूं दिल्ली पब्लिक स्कूल में इंदौर में। I have a nuclear family, मेरी छोटी परिवार है, मेरे परिवार में 5 मेंबर्स हैं। My father is a doctor, मेरे पिताजी डॉक्टर है, और मेरी मम्मी क्या है, टीचर है या होम मेकर है।
I have two siblings, मेरे दो भाई बहन हैं। माय हॉबी इज डांसिंग, इनकी एक ही हॉबी है, 15 साल के हैं, तो इन्होंने क्या बोला कि my hobby is dancing. My strength is my parents और I want to become a successful doctor in my life. चूंकि छोटे बच्चे हैं तो उन्होंने अपनी स्ट्रेंथ अपने पेरेंट्स को बता दिया, लेकिन अगर आप प्रोफेशनल हैं तो आप अपनी स्ट्रेंथ अपनी प्रोफेशनल स्किल ही बताएंगे। क्लियर है, समझ में आ रहा है? तो ये एक स्कूल के बच्चे का इंट्रोडक्शन हो गया। अगर आप कॉलेज में हैं, अब यहां पर हम फील कर सकते हैं, ये मैं आपको पीपीटी दे दूंगा, तो आप क्या कर सकते हैं, इस इंट्रोडक्शन को फील करेंगे, ठीक है। तो आप यहां पर सभी लोग इसे फील करिए। चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर हम कॉलेज स्टूडेंट हैं, अगर आप कॉलेज में हैं तो इसे फील करिए। यहाँ ब्लैंक दिया हुआ है, थैंक यू सर और ma'am for giving me this opportunity to introduce myself. My name is, आपका नाम क्या है फटाफट बताइए, आपका नाम क्या है। तो जो भी आपका नाम है, मान लीजिए आपका नाम एक किसी लड़की का लेते हैं, तो मान लो लड़की का नाम है ज्योत्सना, या लड़की का नाम ज्योत्सना की जगह इजी नाम लेते हैं। मान लो हमने नाम लिया, हम्म, क्या लिया, राधिका, ठीक है। अब अब राधिका नाम है मेरा, अब आपने क्वालिटी बता दी अपनी, आप चाहो तो एक एडजेक्टिव यूज कर सकते हैं अपने नाम के लिए, आई एम सेल्फ मोटिवेटेड, तो एक एडजेक्टिव आपने लगा दिया। आई बिलोंग टू, राधिका कहाँ रहती है, कलर चेंज करते हैं, मान लेते हैं कि राधिका रहती है मुंबई में, तो आई बिलोंग टू मुंबई, ठीक है। As far as my education is concern, जहां तक मेरे क्वालिफिकेशन एजुकेशन की बात है, I did my schooling from, अब राधिका ने मुंबई में कहां से पढ़ाई की है, तो मान लेते हैं धीरूभाई अंबानी पब्लिक स्कूल से पढ़ाई की है, तो Dhirubhai Ambani public school, public school Mumbai. तो इस तरीके से आप सभी लोग अपना अपना इंट्रोडक्शन तैयार करेंगे। I have completed my graduation in, अब मान लीजिए अपना इसने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, कॉलेज में पढ़ता है, तो यहाँ पे बी कॉम या बी ए लिख दी, जो भी इसने किया हो, बी एस सी कर लिया हो, तो I have completed my graduation in B S C, कहाँ से किया है, तो उसने बोल देंगे कि भाई फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी, तो इसने दिल्ली यूनिवर्सिटी से अपना जो है एजुकेशन कंप्लीट कर लिया है। At present I am pursuing, अब ये एमएससी कर रही है, कहाँ से कर रही है, तो यहाँ पे लिख दो फ्रॉम, यानी से फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पर ये यूनिवर्सिटी का नाम लिख देगी। As far as my family is concern, I have a nuclear family. फिर आगे बोलेगी देयर आर, कितने मेंबर्स है आपके परिवार में, आप भी बताते जाएं, तो यहाँ पर ब्लैंक है, तो राधिका के परिवार में मान लेते हैं 6 मेंबर्स हैं, तो there are 6 members in my family. ये फॉर्मेट मैं आपको दे दूंगा। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो जरूर कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर मैं नोट्स डालता हूँ। टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करिए, वहां पर ज्वाइन करिए Mass Study, और वहां पर हम, जैसे मैंने कल का क्लास भी लिया था ना, तो कल का क्लास वहां पर डाल दिया। अगर आपने अभी तक मेरा डे वन नहीं देखा है तो काम बनने वाला नहीं है। पिचहत्तर दिन के पिचहत्तर दिन पूरे अटेंड करने हैं, आगे पीछे नहीं। इसलिए इस क्लास के बाद डे वन भी देखना। कल की क्लास बहुत धमाकेदार थी। बेसिक्स ऑफ इंग्लिश में मैंने ऐसे ऐसे राज बताए आज तक किसी ने नहीं बताए होंगे। तो my father is, अब आपके पिता क्या हैं? आपके फा-, राधिका के फादर डॉक्टर हैं, तो उसने लिख दिया my father is a doctor and my mother is a teacher. तो दोनों माता पिता जॉब करते हैं। राधिका के तीन भाई बहन हैं राधिका के अलावा, तो यहाँ उसने लिख दिया I have three siblings. Radhika की दो हॉबीज है, एक तो उसकी हॉबी है डांसिंग, वो नाचती रहती है, और एक उसकी हॉबी है कुकिंग, वो खाना बनाती रहती है। ठीक है। माई स्ट्रेंथ इज, राधिका की जो स्ट्रेंथ है वो क्या है? तो उसने कहा कि जो मेरी स्ट्रेंथ है वो मेरी, अ, कंप्यूटर स्किल्स है, उसको कंप्यूटर बहुत अच्छे से आ जाता है, उसको जो काम बोलोगे वो कर देगी। As we know everyone has some weakness, I also have some weakness. जब आप अपने वीकनेस बताएंगे तो आप ये लाइन बोलेंगे कि जैसा आप सबको पता है कि, आ, हर व्यक्ति की कोई ना कोई वीकनेस होती है, मेरी भी वीकनेस है, और आपको अपनी वीकनेस ऐसी बतानी है कि वो वीकनेस ना लगे, वो आपकी ताकत लगे। तो my weakness is that, is that I easily, I, I can't see, I can't see poor people begging, poor people begging, मैं गरीब लोगों को भीख मांगते हुए नहीं देख सकती हूं। तो ये आपकी वीकनेस है कि आप बहुत इमोशनल है। ठीक है। I want to become a successful dancer, मैं अपनी जिंदगी में सक्सेसफुल डांसर बनना चाहती हूं। ठीक है, दैट्स ऑल अबाउट मी। तो देखिए यहां पर मैंने क्या किया कि मैंने इस फॉर्मेट के माध्यम से आपका एक परिचय लिखा। ये जो बुक है ना, ये बुक में भी मैंने ऐसा ही पढ़ाया है, ये बहुत बड़ी बुक है, इसमें मैंने पहले इंट्रोडक्शन पढ़ाया है, उसके बाद मैंने क्या किया है कि आपको कुछ ब्लैंक दी है एक्सरसाइज करने के लिए, ताकि आप प्रैक्टिस, तो ये एक प्रकार की कॉम्बो है, इसमें प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आप पढ़ाई भी कर सकते हो। ये बुक ऑर्डर करने के लिए Mass Study App पर जाइए, वहां पर ये बुक, ये बुक केवल अभी इंडिया वालों के लिए अवेलेबल है, आउट ऑफ इंडिया अभी डिलीवरी स्टार्ट नहीं हुई है। अगर आप ये बुक आज ऑर्डर करते हैं तो चार पांच दिन या सात दिन में आपके घर पर आ जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। तो ये आज का हमारा था कि अपना परिचय कैसे दे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग क्या करोगे, अपना इंट्रोडक्शन आज दोगे। आपको मैं एक टास्क दे रहा हूं, अभी नहीं, जब कमेंट सेक्शन ओपन होगा ना क्लास खत्म होने के बाद, क्लास खत्म नहीं हुई है, दस मिनट का होमवर्क बचा हुआ है, तो क्लास खत्म होने के बाद आप सभी लोग अपना अपना परिचय इंग्लिश में देंगे, वो भी कमेंट में। सबको देना है अपना अपना परिचय, है ना। आप क्या करते हैं, आपका नाम क्या है, सब कुछ मैं सबका कमेंट्स लाइक करूंगा और वेट भी करूंगा। ठीक है, तो ये आपका आज का होमवर्क रहेगा। अब हमारी आज की एक्टिविटी क्या है? हमारी आज की एक्टिविटी है इंपॉर्टेंस ऑफ इंग्लिश। जैसा कि मैंने कहा है कि इंग्लिश सिर्फ बोलने से, इंग्लिश सिर्फ वीडियो देखने से नहीं आती, इंग्लिश की शुरुआत हमें आज से करनी पड़ेगी। आपने लाइक नहीं किया, क्यों?
मुझे ऊपर से मैसेज आया। अच्छा बताओ आप में से कितने लोगों ने लाइक कर दिया? अरे अंगूठा तो लगाना है ना, जस्ट लाइक यार, just hit the like button, एक अंगूठा लगा दो भाई। मास्टर आदमी मेहनत कर रहा है आपके लिए, सात आठ घंटे में पीपीटी बनाया है, इतने प्यारे प्यारे नोट्स बनाए, देखो बहुत बढ़िया की पॉइंट्स लेकर आया हूं, और 75 डेज तक मोटिवेट करके रखना है आपको मुझे, वरना मैं थक गया ना तो कोर्स बीच में रुक जाएगा। तो करना क्या है सर ये बता दो, हम तो कुछ भी कर सकते हैं आपके लिए, कुछ भी नहीं करना है आपको। जब भी मेरी क्लास में आओ ना तो आप लाइक कर दिया करो, सब्सक्राइब कर दिया करो, सब्सक्राइब तो कर ही लिया है, और कुछ लोगों को, नए लोगों को शेयर कर दो। और बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हो, बहुत ज़्यादा प्यार करते हो तो इस, इस Live Class की लिंक को अपने स्टेटस पे रखो, व्हाट्सएप स्टेटस पे। लोग क्लिक करेंगे, लोग जुड़ेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमें ज्ञान, अ, ज्ञान पहुंचाना है, उनको इंग्लिश सिखानी है, ठीक है, ताकि उनके करियर में दिक्कत ना आए। तो आज का हमारा टॉपिक है वो है इंपॉर्टेंस ऑफ इंग्लिश। अगर आपको डायरेक्टली मैं बोलूं कि चलो आप तो इंग्लिश सीख रहे हो, तो आप ना इंपॉर्टेंस ऑफ इंग्लिश पर एक स्पीच दो, तो आप, आपके मन में क्या-क्या थॉट्स आएंगे? तो पहले तो थॉट्स आएंगे नहीं, हाँ आप दो चार लाइन आ भी जाएगी, दो चार लाइन क्या आ जाएगी, हाँ इंग्लिश इंपॉर्टेंट है, इंग्लिश सीखनी चाहिए, ऐसा वैसा व्हाटएवर, है ना, दो चार पॉइंट्स आ जाएंगे। लेकिन मुझे पता है आपको चिंता नहीं करनी है, आपका भाई आपके लिए सारी व्यवस्थाएं करके लाया है। तो आपको सबसे पहले की पॉइंट्स पर विचार करना है। तो यहां पर की पॉइंट्स मैंने दे रखे हैं कि इंग्लिश क्या है। इंग्लिश एक ग्लोबल लैंग्वेज है। ग्लोबल लैंग्वेज यानी, ग्लोबल लैंग्वेज यानी क्या होता है कि भाई इंग्लिश एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है, तो आपका सेंटेंस बनेगा English is an international language. तो बोलने से पहले, किसी भी टॉपिक पर अपनी बात रखने से पहले उसके की पॉइंट्स को आप डिस्कस कर लो, तो आपको आइडियाज मिलेंगे और आपकी सोचने की क्षमता बढ़ेगी। और थिंकिंग स्किल के साथ साथ जब आप बोलेंगे ना तो you will speak more as you planned. तो ग्लोबल लैंग्वेज है, यूनिवर्सल एक्सेस है। आप कहीं भी जाते हैं तो आपको इंग्लिश लैंग्वेज के थ्रू आप किसी भी कंट्री में जा सकते हैं, आपको वहाँ पे एक्सेप्ट किया जाएगा, एक्सेस मिल जाएगा वहाँ के कल्चर का। एकेडमिक एडवांटेज, आपने देखा होगा कि जो बच्चे इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करते हैं उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलती है, ज़्यादा तवज्जो मिलती है। इसके अलावा कई सालों तक तो यूपीएससी में इंग्लिश मीडियम वाले ही टॉप करते थे, उनको ज़्यादा किताबें पढ़ने को मिल जाती है। मान लो मैं हिंदी मीडियम का हूँ और मुझे अमेरिकन किसी राइटर की किताब पढ़नी है तो वो तो इंग्लिश में लिखी होगी, तो मैं उसे कैसे पढ़ूंगा? तो इसलिए एकेडमिक एडवांटेज भी मिलते हैं। करियर अपॉर्चुनिटीज़, आप सबको पता है किसी बड़ी कंपनी में काम करने के लिए, मल्टी लेवल कंपनी में काम करने के लिए हमें इंग्लिश आनी चाहिए। ये सब स्पीच का हिस्सा है, है ना। अगर सच में इंग्लिश सीखनी है ना तो ऑनलाइन क्लासेस में आ जाओ, वह सिखा दूंगा। कल्चरल एक्सचेंज, अगर किसी और कंट्री में जाते हैं, जैसे हम इंडिया नॉर्थ वाले साउथ में जाते हैं तो वहाँ पर लोग इंग्लिश बोलते हैं, केरला में, हैदराबाद में, है ना, तो वहाँ पर हम समझ पाते हैं एक दूसरे के कल्चर को। इंटरनेशनल कम्युनिकेशंस, सबको पता है कि भाई अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करना हो, बिजनेस करना हो, तो वहाँ पर भी आपको इंटरनेशनल कम्युनिकेशंस में इंग्लिश ही एकमात्र ऐसी लैंग्वेज है जो सारी कंट्रीज के थ्रू अप्रूवल मिला है उसे।
टेक्नोलॉजिकल एडवांस एडवांसमेंट, आजकल हर टेक्नोलॉजिकल जो चीज़ होती है उसमें जो इंस्ट्रक्शंस लिखे होते हैं वो इंग्लिश में लिखे होते हैं। कोई सामान खरीद के लाते हैं ना, तो अगर आप दवाइयाँ भी खरीद के लाते हैं, टीवी खरीद के लाते हैं, फ्रिज लाते हैं, तो वहाँ पर लिखा होता है फ्रीज़र, है ना, जो फ्रीज़र होता है उसे फ्रीज़र लिखा होता है। क्यों? क्योंकि फ्रीज़र एक इंग्लिश वर्ड है, फ्रीज मतलब होता है जमना, समझ में आया? तो हर टेक्निकल चीज़ जो आप लाते हैं उस पर इंग्लिश लिखी होती है, इसलिए आपको इंग्लिश आनी चाहिए। अगला है ट्रेवल एंड टूरिज्म। अगर आप कहीं ट्रेवल करते हैं, कहीं फंस जाते हैं, तो आपको उनकी लैंग्वेज नहीं आती सामने वाले की, लेकिन इंग्लिश तो आती है ना, तो वहाँ आपको बेनिफिट मिलता है। प्रमोशन ऑफ मल्टी, मल्टीलिंगुअलिज्म, आप इंग्लिश आने से आपको मल्टी जो लैंग्वेजेस होती है वो आती है। कल्चरल इन्फ्लुएंस होता है, इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस होता है, इससे इकोनॉमी हमारी बढ़ती है, और पर्सनल और प्रोफेशनल डेवलपमेंट होता है। तो इतने पॉइंट्स को आपको सुनने के बाद एक दिमाग में आइडिया क्लियर हो गया है। अब आप क्या करेंगे, आप एक पेन कॉपी लेंगे और आज ना क्लास खत्म होने के बाद एक फिर से इस क्लास को देखेंगे और इंपॉर्टेंस ऑफ इंग्लिश पर पैराग्राफ लिखेंगे और इन पॉइंट्स को सामने रखेंगे तो पता चलेगा कि कितना आप इंग्लिश सोच पाते। This is the part of English learning. Language सीखना है, 75 डेज में पक्का होना है ना, तो आपको ये करना पड़ेगा। अगर नहीं आता है तो पहले आप इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे, मान लो फिर भी नहीं आ रहा है, पहले इस पैराग्राफ को पढ़ लीजिए, फिर अपनी हैंडराइटिंग में अपने मन से आप एक पैराग्राफ लिखेंगे या फिर उसे आप बोल कर देखेंगे। अगर आपको लिखते आता है तो बोलने की प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि ये पैराग्राफ में वो सारे पॉइंट्स हमने कवर करके रखे। ये मैं आपको फ्री में दे रहा हूँ, कोई चार्जेस नहीं है। जिस नोट्स को बनाने में छः सात घंटे लग जाते हैं ना बेटा, वो आपको फ्री में एक्सेस दे रहा हूँ, कोई टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। तो ये आज की क्लास थी, आप में से बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन किया। हमारे और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, हमारे और भी यूट्यूब चैनल से आप इन्हें ज़रूर सब्सक्राइब करें, जैसे Mass Study, Mass English Grammar, Kamlesh sir official, ये सारे हमारे चैनल्स हैं। टेलीग्राम में Mass Study के नाम से सर्च कर लीजिए। दोस्तों आज की क्लास कैसे लगी, मैं ज़रूर आपकी कमेंट का वेट करूंगा। 75 डेज़ का कोर्स फ्री लाया हूं, 75 दिन तक मैं कहीं नहीं जाने वाला हूं। आपसे वादा किया है कि आपको 75 डेज में इंग्लिश सिखाऊंगा यानी सिखाऊंगा। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं। बाहर ठंड का मौसम है लेकिन फिर भी मुझे पसीना आ रहा है। क्यों? क्योंकि मैं अपनी पूरी ताकत लगा रहा हूं। पिछले डेढ़ घंटे से लगातार आपके सामने बोल रहा हूं, पूरी एनर्जी के साथ बोल रहा हूं, क्योंकि I believe in you. मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अपने सपनों को साकार करेंगे और मैं उनमें अपना एफर्ट लगाऊंगा। तो क्लास को लाइक करके ज़रूर जाना है और पाँच दस लोगों को ज़रूर ये क्लास शेयर करना, उनको भी कल से क्लास में लाना। अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है, अगर आप हमारी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं। यूट्यूब पर तो मैं फ्री पढ़ाऊँगा, और अगर आपको लगता है कि हाँ मज़ा आ रहा है तो ये जो क्लासेस है ना, मैं एक अलग से कोर्स बना के डाल दूंगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करनी हो तो आप ये हमारे कोर्सेज को एक बार देखिए। कोर्स का नाम है Best spoken English course zero to hero level batch. इसमें हम बिल्कुल जीरो से इंग्लिश पढ़ाते हैं। वहाँ पे क्या अलग होता है सर यूट्यूब के अलावा? देखो यूट्यूब पर आपको वीडियो क्लासेस मिलती है, आपको प्रैक्टिस की भी ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पर Live Classes मिलती है। लाइव यानी कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से, अपने लैपटॉप से जुड़ सकते हैं और वहाँ पर एक ग्रुप मिलेगा 25-30 लोगों का जिस पे क्लास लगेगी। फिर आप सबको बोला जाएगा कि आज ये पढ़ाया, फिर वहाँ पर हम प्रैक्टिस करवाते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस बिना नहीं आती ना इंग्लिश। जैसे आज आपने अपना इंट्रोडक्शन सीखा तो आप बोलोगे नहीं तब तक कंफर्म कैसे होगा कि आपने कितना सीखा। तो बोलने के लिए आपको हमारी Live Classes में आना चाहिए। ये एक्सपर्ट बैच है, ये बैच उन लोगों के लिए, ये छः महीने का बैच है, इसकी फीस हज़ार रुपये है और ये एक्सपर्ट बैच है जो एडवांस लेवल की बैच है, जहाँ पर फ्लुएंसी, कॉन्वर्सेशन, डिबेट, इंटरव्यू की ट्रेनिंग, पूरा कंप्लीट कोर्स करवाया जाता है। हर बैचेस के हमारे पास तीन बैचेस है, seven to eight, eight to nine और नाइन टू टेन। तो सारी बैचेस है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी बैच के बारे में अगर आपको जानकारी लेनी हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। पर्सनल क्लासेस भी हम देते हैं। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जिनको अकेले पढ़ना है, किसी बैच में नहीं पढ़ना है, तो आप अकेले भी पढ़ सकते हैं। इसे कहा जाता है पर्सनल इंग्लिश ट्रेनर, यानी कि आप अपने ट्रेनर को हायर कर सकते हैं। जैसे जिम जाते हैं ना, तो जिम में हम अकेला ट्रेनर हमारे साथ घूमता रहता है कि भाई इस वेट को ऐसे उठाओ, ऐसे करो। तो हम पर्सनल ट्रेनिंग में बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं क्योंकि हम आपके लेवल को चेक करते हैं और उस हिसाब से आपको ट्रेन करते हैं। तो क्योंकि वहाँ पर कोई और बच्चा नहीं रहता है, हम वीडियो कॉल के जरिए जुड़े रहते हैं, जूम पर क्लासेस होती है, हमारे ऐप पर भी होती है, तो उसके थ्रू हम जुड़े रहते हैं, आपसे बात करते हैं, आपको समझाते हैं, आपको टिप्स देते हैं, आपको टॉपिक वाइज पढ़ाते हैं, प्रैक्टिस करवाते हैं, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आता है इसमें। तो मंथली क्लासेस होती, चार्जेस थोड़े ज़्यादा रहते लेकिन रिजल्ट अच्छा है। मेरी बुक तो आपने ऑर्डर करी दी होगी, ये बुक मेरी ज़रूर ऑर्डर करना। छोटे बच्चों के लिए हमारी अलग बैच है, तो किड्स बैच छोटे बच्चों के लिए। अगर आपका बच्चा इंग्लिश में कमज़ोर है, इंग्लिश में ग्रामर है कमज़ोर है, स्पोकन में कमज़ोर है, इंग्लिश मीडियम स्कूल में जा रहा है, कुछ नहीं आता है, इस बैच में एडमिशन दिलवाइए, दो महीने में हम परफेक्ट बना देंगे उसे। ठीक है साथियों, ग्रामर कोर्स ज्वाइन करना हो तो ग्रामर में वीडियो कोर्स से पूरा ज्वाइन कर सकते हैं। आ, कैसे आ, आज की क्लास लगी मुझे ज़रूर बताना, समय हो चुका है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छी क्लास लगी होगी, आपने आज बहुत कुछ नया सीखा होगा। आज आपने सीखा how to introduce ourselves, यानी कि खुद का परिचय कैसे दें। आप अपना एक डमी इंट्रोडक्शन बनाइए, आप कमेंट सेक्शन ओपन होगा, अभी तक तो चैट सेक्शन ओपन था, ये चैट चल रही है, आप कमेंट सेक्शन ओपन करूँगा तो कमेंट में आप अपना परिचय लिखें, मैं सारे रीड्स करूँगा, रात को भले दो बज जाए, I will read everybody's comment और लाइक भी करूँगा, ठीक है। और आ, आपको कल मिलूँगा, कल वहीं आठ बजे मिलेंगे, सब लोग आठ बजे आ जाना, अपनी जगह ऑक्यूपाई कर लेना, सीट ऑक्यूपाई कर लेना, भीड़ बहुत होती है, पाँच से छः हज़ार लोग लाइव हमें देखते हैं रोज, ठीक है। तो इसलिए ऑक्यूपाई करके बैठ जाना और इस क्लास को एक बार फिर से देखना, नोट डाउन करना, ठीक है। बाकी तो I hope you must have enjoyed the class.
Thank you so much for loving me, thank you so much for joining my today's live session. अपना ध्यान रखिए, अपने फैमिली का ध्यान रखिए, अच्छे वीडियोस देखिए, अपने मोबाइल फ़ोन का सही इस्तेमाल करिए और अपना टाइम जहाँ भी ख़राब हो रहा है, जहाँ टाइम वेस्ट हो रहा है, उस टाइम को बचाकर आप उस टाइम में अच्छे वीडियोस देखिए ताकि आपका इम्प्रूवमेंट हो, आपकी पर्सनालिटी अच्छी हो और आप बेहतर बने। ठीक है। हाँ, और हाँ, आप एक चीज़ लगाना, आप ना हैशटैग लगाना है आपको, तो आप हैशटैग गलत, आप कमेंट में सबसे कमेंट के लास्ट में जब आप अपनी कमेंट पूरा लिखेंगे तो आपको ऐसे साथ में लिखना है, इसमें गैप नहीं देना है, वरना वो हाईलाइट नहीं होगा। ब्लू कलर का हो जाना चाहिए लिखने के बाद। तो हैशटैग 75 हार्ड इंग्लिश चैलेंज, ठीक है। तो ये पूरा इकट्ठा लिखना है, इसमें कोई गैप नहीं देना है, कोई स्पेस नहीं देना है, तभी ये ब्लू होगा। तो ये आपको लास्ट में लिख के जाना है कि हैशटैग 75 हार्ड इंग्लिश चैलेंज, ठीक है। तो अगर आपको एक्सेप्ट है, अगर आप अगले 75 डेज तक मेरे साथ रहने वाले हैं तो हैशटैग जरूर लगाना। Thank you so much, please take care, please come on time tomorrow. Thank you so much, good night, take care.